आज हम भारत के इतिहास की हर एक बिंदु को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी करते हो, इसके बाद कोई समस्या रह जाने वाली नहीं है। तो हम तो पहले यही कहेंगे कि आप पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद हम लोग चलेंगे आगे। तो सबसे पहले हम प्राचीन इतिहास में पाषाण काल को पढ़ने की कोशिश करेंगे। याद रखिएगा, इसका नोट्स अगर आप अपने तरीके से हमसे जितना हो पाया है उतना हम करने की यहाँ पर कोशिश किए हैं। अगर आपको लगता है इससे ज़्यादा ईजी वे, मुझे नहीं लगता है कि अब होने वाला है, अगर हो जाए तो बेशक करने की कोशिश कीजिएगा। तो आइए सबसे पहले पढ़ लेते हैं, वरना आपको MCQ करना है तो उस टाइमिंग पर जाकर के सिर्फ MCQ कर लीजिए। सबसे पहले हम लोग पाषाण काल पढ़ेंगे। दोस्तों, पाषाण काल के तीन भागों में बांटा गया है। पाषाण का मतलब होता है पत्थर, यानी कि पत्थर से संबंधित ये सभी काल होंगे। उस समय पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल तथा नौ पाषाण काल। तो पहली बिंदु हो जाती है पाषाण काल की बंटवारा। आगे है, पूरा पाषाण काल में मनुष्य की जीविका का मुख्य आधार शिकार था, यानी किस काल में मनुष्य जो है सिर्फ जीविका के लिए शिकार करता था, पूरा पाषाण काल। इस काल को आखेटक तथा खाद्य संग्राहक काल भी कहा जाता है। तो प्राचीन इतिहास के किस काल को जो आखेटक काल कहा गया है, तो वह होगा आपके पास पूरा पाषाण काल। लगभग छत्तीस हजार ईस्वी पूर्व में आधुनिक मानव पहली बार अस्तित्व में आया। आधुनिक मानव मानव को होमोसेपियंस भी कहा जाता था। याद रखेंगे, आधुनिक मानव को पहले इसको होमोसेपियंस भी कहा गया है। आगे है दोस्तों, मानव द्वारा प्रथम पालतू पशु जो है कुत्ता था, जिसे मध्य पाषाण काल में पालतू बनाया गया। तो पालतू बनाए जाने वाला पहला जानवर कौन था? कुत्ता। इसको कब जो है पालतू बनाया गया था? मध्य पाषाण काल में। हम उम्मीद करेंगे कि आपका एक भी ऐसा कंटेंट हम छोड़ने की कोशिश नहीं करें जिससे कि आपको थोड़ा सा भी अफसोस रह जाए किसी एग्जाम्स में। आग की जानकारी की मानव को पूरा पाषाण काल से ही थी। तो आग की जानकारी पूछ दिया जाए कि आग की जानकारी मानव को कब था, तो याद रखें कब हुआ, तो पूरा पाषाण काल में, लेकिन किंतु इसका प्रयोग नौ पाषाण काल से प्रारंभ हुआ था। दोस्तों आगे ध्यान किएगा तो पूछा जाएगा कि आग का आविष्कार कब हुआ, तो पूरा पाषाण काल में इसको इसको जानकारी थी, लेकिन इसका जो ये है आविष्कार जो है वो पूरा पस, पाषाण काल में ही हो गया, लेकिन इसका बढ़िया तरीके से उपयोग जो किया जाने लगा वो नौ पाषाण काल में किया गया था। आप सभी एनसीईआरटी और एससीईआरटी के सारे कंसेप्ट को हम क्लियर करेंगे। नौ पाषाण काल से मानव ने कृषि कार्य प्रारंभ किया, जिससे उसमें अस्थायी निवास की प्रवृत्ति विकसित हो गई। तो पूछा जा सकता है कि मानवों को कृषि का ज्ञान कब प्रारंभ हुआ, तो नौ पाषाण काल से। दोस्तों आगे बढ़ते चलते हैं। भारत में पाषाणकालीन सभ्यता का अनुसंधान सर्वप्रथम रॉबर्ट ब्रूस ने अठारह ईस्वी में किया था। तो याद रखिएगा, भारत में पाषाणकालीन सभ्यता का अनुसंधान सर्वप्रथम किसने किया? रॉबर्ट ब्रूस ने, जो अठारह तिरसठ ईस्वी में किए थे। और कंटेंट हम जोड़ेंगे, हर बिंदु को आपको क्लियर कराने की कोशिश करेंगे। आगे है कि भारत में व्यवस्थित कृषि का पहला साक्ष्य मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ है। यानी कि भारत में सबसे पहले कृषि की जो साक्ष्य है वह लोग जो हैं, भारतीय लोग हैं, वो जो करते थे उसकी मतलब पाषाण काल के लोग जो कृषि करना शुरू किए बाद में चल करके, उसके जो ये जो आपके साक्ष्य है वो कहाँ से मिला? मेहरगढ़ से। बिहार के चिरांद नामक नौपाषाणकालीन स्थल से हड्डी के औजार मिले हुए हैं। ये हड्डियाँ जो थी दोस्तों वह क्या है, हिरन वगैरह से लिए गए थे। बिहार के चिरांद नामक नौपाषाणकालीन स्थल से हड्डी के औजार मिले हैं। पाषाण काल के तीनों चरणों का साक्ष्य बेलन घाटी इलाहाबाद से प्राप्त हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट, पाषाण काल जो तीन है, जो आप लोग प्राचीन पढ़े, उसके बाद या उसके बाद मध्य पढ़ रहे हैं या फिर उसके नौपाषाण काल कह रहे हैं, इन तीनों का साक्ष्य जो है कहीं से मिला तो उसका नाम इलाहाबाद वाले स्थल था। एक एक करके बिंदु को देखते चलिए, समय ज़्यादा दीजिएगा आप। अगर आप हमारे साथ एक से दो घंटे आज अगर बिता लिए आप, तो उम्मीद कीजिए कि संपूर्ण इतिहास आपके दिमाग में बना रहेगा, चाहे वो प्राचीन हो या चाहे वो मध्य हो, चाहे वो आधुनिक हो, हर कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। औजारों में प्रयुक्त की जाने वाली पहली धातु तांबा थी। इस तथा इस धातु का ज्ञान मनुष्य को सर्वप्रथम हुआ था। तो औजार के रूप में सबसे पहले कौन सी धातु प्रयुक्त की गई? तो तांबा प्रयुक्त की गई। अर्थात मनुष्य को सबसे पहले किस धातु का ज्ञान प्राप्त हुआ? तो वह तांबा हुआ। चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य कोलडिहवा इलाहाबाद से प्राप्त किया गया है। तो चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य जो है कोलडिहवा से प्राप्त हुआ है, जो इलाहाबाद वाले क्षेत्र से है। पहिए का आविष्कार नौ पाषाण काल में हुआ था। याद रखिएगा, पहिया का आविष्कार मनुष्य को नौ पाषाण काल में हुआ था, यानी कि उनको आविष्कार इन लोगों ने किया था, जिसको चाक कहते हैं। सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्कीस में राय बहादुर दयाराम साहनी ने तत्कालीन भारतीय पुरातत्व विभाग के निदेशक सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में हड़प्पा नामक स्थल की खुदाई कर इस सभ्यता की खोज की थी। तो सबसे पहले पूछा जाएगा कि किसने किया था जो है हड़प्पा नामक स्थान की खुदाई? दयाराम सहनी। उस समय कौन जो था इस विभाग का निर्देशन कर रहा था? जॉन मार्शल। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट। हड़प्पा के पश्चात उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो नामक स्थल की खोज की। भारत में सर्वाधिक सैंधव स्थल गुजरात में पाए गए हैं। सभी इंपॉर्टेंट, आप कहीं से घुमा करके देख लीजिए, सभी इंपॉर्टेंट कंटेंट है। हड़प्पा के पश्चात कौन सा जो है सभ्यता की खुदाई की गई? मोहनजोदड़ो, जिसका अर्थ मृतकों की टीला होता है। उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किया गया राखल दास बनर्जी के द्वारा। और याद रखेंगे, सबसे अधिक सैंधव स्थल जो है गुजरात में उपस्थित है। अब आ जाइए आगे बिंदु हम लोग पढ़ लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता यानी कि हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख जो स्थल हैं उसके उत्खनन करता है, वर्तमान स्थिति क्या है? तो सबसे पहले हड़प्पा देख लेते हैं। यह सबसे पहली नगरीय सभ्यता थी, आप सभी जानते हैं, आगे हम धीरे धीरे क्लियर करेंगे। दयाराम सहनी और माधव स्वरूप वत्स ने इसकी जो है उत्खनन करता थे।
उन्नीस सौ इक्कीस में किया गया। यह रावी नदी तट पर उपस्थित है। तो पूछा जा सकता है हड़प्पा किस नदी तट पर है? रावी नदी पर। वर्तमान स्थिति देखेंगे, यह जो है वर्तमान में हम देखेंगे तो पाकिस्तान का मांट मांटगोमरी जिला में है, पाकिस्तान के मांटगोमरी जिला में है। तांबे का यहाँ पर प्राप्त होने वाली जो साक्ष्य है, हम तांबे का पैमाना, तांबे की इक्का गाड़ी, तांबा गलाने की भट्टी इत्यादि यहाँ से प्राप्त हुए हैं। हम जो इंपॉर्टेंट होगा उसी में इसको दिखाएंगे दोस्तों। यहाँ देख लीजिएगा, मोहनजोदड़ो इसका खोजकर्ता उत्खननकर्ता राखल दास बनर्जी हैं, उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किया और ये सिंधु नदी के किनारे उपस्थित है। ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लड़कना जिला में उपस्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट। अब यहाँ से देख लीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट जो है इसमें है स्नानागार और अन्नागार। तो बस यही याद रखने हैं किसमें जो है पशुपति की मूर्ति भी प्राप्त हुई है, वह जो है मोहनजोदड़ो से, और अन्नागार और क्या स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुए हैं, वह मोहनजोदड़ो से। जो सभी इंपॉर्टेंट है दोस्तों वही हम लेकर के चलेंगे इसमें। चुनहोदरो, इसको अर्नेस्ट मैके ने इसका उत्खनन किया था, उन्नीस सौ पैंतीस छत्तीस का वो दौर है। यह सिंधु नदी के किनारे उपस्थित है, सिंध प्रांत पाकिस्तान में उपस्थित है। ये आगे देख लेंगे, क्या है, मनका बनाने का कारखाना, दवात या फिर काजल और कंघा यहीं से मिला हुआ है। लिपस्टिक भी चुनहोदरो से ही प्राप्त हुआ था। दोस्तों हम लोग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अब देखेंगे लोथल। लोथल जो है रंगनाथ राव ने इसका खोज किया था उन्नीस सौ पचपन से छप्पन में। ये भोगवा में, भोगवा नदी के किनारे उपस्थित है। भोगवा नदी गुजरात के अहमदाबाद जिला के पास है, ये ये जिला में है। यहाँ से क्या क्या खोज की गई है उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये लोथल एक ऐसा जगह है हड़प्पा सभ्यता का कि जहाँ पर सारी व्यवस्थाएं उल्टा, सभी की खिड़कियाँ जो मुख्य जो है ये मुख्य द्वार पीछे की तरफ खुलते थे, इसके क्या कहाँ खुलते थे तो सड़क के सामने खुला करते थे। ये इंपॉर्टेंट है। कालीबंगा जो है वह बीबी लाल एवं बी के थापर ने इसका खोज किया, उत्खनन किया उन्नीस सौ इकसठ में। यह घग्गर नदी के किनारे उपस्थित है। राजस्थान एवं श्री श्री गंगानगर जिला में उपस्थित है। तो राजस्थान का श्री गंगानगर जिला में उपस्थित है कालीबंगा। तो याद रखिएगा गुजरात में उपस्थित कौन सा था? लोथल। याद रखेंगे। अभी यहाँ पर कौन है? राजस्थान में कौन है? कालीबंगा। इसके जो उत्खनन करता है बीबी लाल एवं बी के थापर हैं। बने रहिएगा हमारे साथ और देखते रहना है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है धौलावीरा। धौलावीरा रविंद्र सिंह बिष्ट ने उन्नीस सौ नब्बे में इसका क्या किया, उत्खनन किया। ये गुजरात कच्छ में उपस्थित है। इतना काफ़ी है आपके एग्जाम्स के लिए। दोस्तों अब आगे देखते चलते हैं इसमें कालक्रम, सभ्यता का कालक्रम, यानी कि सिंधु सभ्यता भी हम लोग पढ़ रहे हैं और सिंधु सभ्यता के कालक्रम और नामकरण पढ़ेंगे।
रेडियो कार्बन सी चौदह याद रखेंगे तो कार्बन डेटिंग विधि इसको बोलते हैं। कार्बन डेटिंग विधि के माध्यम से किसी भी सभ्यता का पता लगाया जाता है या किसी पुरातात्विक चीज़ों चीज़ों की जो आपके डेट है उसको मालूम किया जाता है। तो रेडियो कार्बन सी चौदह विश्लेषण विधि के द्वारा सिंधु सभ्यता की सर्वमान तिथि जो है तेईस सौ पच्चीस पचास ईस्वी पूर्व से लेकर और इसको बताया गया है कि यह इसका जो कुल मान है सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व मानी गई है। बहुत इंपॉर्टेंट है। सभ्यता का कालक्रम जो है कार्बन डेटिंग विधि से देखें तो सिंधु सभ्यता तेईस सौ पचास ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व मानी गई है। सिंधु सभ्यता के अन्य नदी घाटियों तक विस्तृत स्वरूप का पता चलने के कारण इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। तो सिंधु सभ्यता का दूसरा नाम क्या है? हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। हड़प्पा को देखेंगे इस नगरीय सभ्यता का प्रथम उत्खनन स्थल होने के कारण नामकरण का यह सम्मान प्राप्त हुआ। तो याद रखेंगे जो सिंधु है उस सिंधु में हड़प्पा नामक एक स्थान था जहां पर जब उत्खनन हुआ ये दयाराम दयाराम सहनी के द्वारा, तो वहां पर एक नगरीय सभ्यता मिली थी। यही कारण है कि सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता या नगरीय सभ्यता होने का एक साक्ष्य प्राप्त होता है। सभ्यता की विशेषताएं देख लेंगे। सिंधु सभ्यता की प्रमुख विशेषताएं, सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी, यानी कि सिंधु सभ्यता जो है वह उसमें कांसे का कांसे के बारे में जानकारी थी। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला भी कहा जाता है। कालीबंगा का अर्थ काले रंग की चूड़ियां होता है। सिंधु घाटी सभ्यता की महत्वपूर्ण विशेषता नगर निर्माण योजना का था, याद रखेंगे होना था। एक बस सुव्यवस्थित जल निकास प्रणाली इस सभ्यता के नगर निर्माण योजना की प्रमुख विशेषता थी। बहुत इंपॉर्टेंट कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वह नगरीय थी और यहाँ की जो जल निकासी व्यवस्था थी उसके वजह से ये नगर निर्माण की प्रकृति को और सुशोभित कर देता है। आगे देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता का समाज मातृसत्तात्मक था। बहुत इंपॉर्टेंट, हड़प्पा सभ्यता जो थी वह पितृसत्तात्मक नहीं था, यह मातृसत्तात्मक था। कृषि तथा पशुपालन के साथ साथ उद्योग एवं व्यापार भी अर्थव्यवस्था के मुख्य आधार रहे हैं। याद रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता मुख्य रूप से कृषि पर निर्भर तो था ही, लेकिन वहाँ पर पशुपालन के साथ साथ उद्योग एवं व्यापार भी किए जाते थे। हड़प्पा सभ्यता के आर्थिक जीवन का मुख्य आधार कृषि था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि हड़प्पा सभ्यता का जो है मुख्य जो वहाँ का आर्थिक जीवन जीने के लिए कोई आधार था तो वह क्या था? कृषि था। विश्व में सर्वप्रथम यहीं के निवासियों ने कपास की खेती प्रारंभ की थी। तो याद रखेंगे सबसे बड़ी अचीवमेंट जो है हड़प्पा सभ्यता के लोगों की क्या है, तो कपास की खेती। याद रखेंगे जो मेसोपोटामिया में कपास के लिए सिंधु शब्द का प्रयोग किया जाता था। याद रखेंगे मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी उसमें वहाँ पर लोगों के द्वारा सिंधु के लिए कपास ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, यानी कि वो कपास नाम जब कह दीजिए तो वो सिंधु सभ्यता आसानी पूर्वक समझ जाते थे।
यूनानियों ने इसे सिंडन कहा था। याद रखेंगे किसने, यूनानियों ने सिंधु को या सिंधु घाटी सभ्यता को क्या कहा था? सिंडन कहा था। याद रखेंगे जो सिंधु का ही यूनानी रूपांतरण था, यूनानी भाषा में सिंधु को ऐसे सिंडन कहा गया। हड़प्पा सभ्यता में आंतरिक तथा विदेशी दोनों प्रकार का व्यापार होता था। व्यापार वस्तु विनिमय के द्वारा होता था। तो याद रखेंगे, पूछा जाएगा क्वेश्चन कि बताइए हड़प्पा सभ्यता में जो है बस, जो अगर हम लोग कुछ खरीदना बेचना चाहते हैं तो कौन सी व्यवस्था थी? तो वस्तु विनिमय प्रणाली वहाँ पर थी। वस्तु विनिमय प्रणाली का मतलब होता है वस्तुओं का लेन देन कर लेना। हड़प्पा सभ्यता में दोस्तों माप तौल की इकाई जो थी 16 के अनुपात में थी। हड़प्पा सभ्यता में प्रशासन संभवतः वणिक वर्ग द्वारा चलाया जाता था। इस सभ्यता में मातृदेवी की उपासना का प्रमुख स्थान था। आप जानते हैं कि सिंधु सभ्यता जो थी वह मातृसत्तात्मक थी, इसलिए मातृदेवी की पूजा यहाँ पर की जाती थी। साथ ही साथ यहाँ के लोग पशुपति, लिंग, योनि, वृक्षों एवं पशुओं की भी पूजा किया करते थे। तो याद रखेंगे प्रमुख रूप से मातृदेवी की पूजा की जाती थी, लेकिन यहाँ पर पशुपति देव का भी पूजा किया गया है। पशुओं में कुबर वाला सांड सर्वाधिक महत्वपूर्ण पशु था। याद रखेंगे सिंधु सभ्यता के लोगों को सबसे ज़्यादा भाता था कुबर वाला सांड, सर्वाधिक पशु, ये महत्वपूर्ण पशु था और उसकी पूजा का प्रचलन था। यानी कि कुबड़ वाले जो सांड होते हैं उनकी पूजा करने की प्रथा वहाँ पर थी। यह मातृसत्तात्मक था, पशुपति उसको कहते थे। और उसके बाद आगे चलेंगे, वृक्षों की पूजा होती थी, लिंग की पूजा होती थी, योनि की पूजा होती थी वहाँ। इस काल में मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं। यानी कि याद रखिएगा किस सभ्यता में मंदिर के अवशेष नहीं मिले हुए हैं, तो याद रखिएगा सिंधु घाटी की सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता में किसी भी प्रकार से मंदिर का कोई अवशेष या साक्ष्य नहीं मिला हुआ है। इस सभ्यता के निवासी मिट्टी के बर्तन निर्माण, मोहरों के निर्माण, मूर्ति निर्माण आदि कलाओं में बहुत ही प्रवीण थे। तो याद रखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बर्तन निर्माण में और उसके बाद मोहरों के निर्माण में और मूर्ति निर्माण में बहुत ज़्यादा प्रवीण थे। मोहरें अधिकांशतः सेल खड़ी की बनी होती थी। तो बार बार पूछे जाने वाली क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता में जो मोहरें बनी होती थी वह किसकी बनी होती थी? सेल खड़ी। हड़प्पा सभ्यता में शवों को दफनाने एवं जलाने दोनों की प्रथा उपस्थित थी। मानव शास्त्रियों के अनुसार चार जाति समूहों प्रोटो ऑस्ट्रोलाइड, भूमध्य सागरीय, मंगोलियन एवं अल्पाइन द्वारा इस सभ्यता का निर्माण किया गया था। तो चार जातियां थी जिसके द्वारा निर्माण किया गया था। दोस्तों आगे चलते हैं, हम लोग अन्य बिंदु को भी पढ़ने की पूरी कोशिश करेंगे। अब देखिएगा ऋग वैदिक काल, यानी ऋग वैदिक काल को हम लोग वैदिक काल के नाम से भी जानेंगे। हो सकता है कि इधर कुछ छूटा हुआ हो, अगर छूट गया है तो एक बार ज़रूर देख लेते हैं, थोड़ा सा लिपि वगैरह भी देख लेते हैं।
आगे बढ़ते चलते हैं, आगे लिपि देख लेते हैं सिंधु सभ्यता का पहले, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। बढ़ते चलिएगा। हड़प्पा की लिपि भाव चित्रात्मक है। यह लिपि प्रथम पंक्ति में दाएं से बाएं तथा दूसरी पंक्ति में बाएं से दाएं लिखी गई है। इस लेखन पद्धति को ब्रुस्टाफेदम या ब्रिस्टो ब्रुस्टोफेदम कहा गया है। तो याद रखेंगे हड़प्पा की लिपि कैसी थी, भावचित्रात्मक, यानी कि उसमें भावों को प्रदर्शित किया जाता था, यानी कि सिर्फ उसमें दिखाई देते थे ऑब्जेक्ट्स को, फीलिंग किए हुए चीज़ों को, भावों को। जैसे कि हिरन भाग रही है तो शिकारी उसको मारने की कोशिश कर रहा है, इसका क्या हुआ, भाव जो है प्रकट कर दिया गया है दीवारों पर, इसको भाव चित्रात्मक के नाम से जानते हैं। यह लिपि प्रथम पंक्ति में दाएं से बाएं और दूसरी पंक्ति में बाएं से दाएं लिखी गई है। इस लेखन पद्धति को ब्रुस्टाफेदम कहा गया है। इसे अभी तक पढ़ा नहीं गया है, याद रखिएगा। अब आ जाते हैं, पढ़ेंगे वैदिक सभ्यता। वैदिक काल का विभाजन दो भागों में किया गया है, यानी कि वह सभ्यता जिनकी जानकारी हमें वेदों से प्राप्त होती है उसे वैदिक काल के नाम से हम और आप जानते हैं। तो वैदिक काल का विभाजन कितने भागों में किया गया है? तो वैदिक काल का विभाजन दोस्तों वह दो भागों में किया गया है। एक है ऋग वैदिक काल और दूसरा है उत्तर वैदिक काल। तो याद रखेंगे ऋग वैदिक वैदिक जो काल है वह 1500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी तक के पूर्व की स्थिति को माना गया है। तो वैदिक काल जो है, ऋग वैदिक काल जो है 1500 ईस्वी से पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व तक माना गया है। उत्तर वैदिक काल जो है 1000 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी पूर्व तक माना गया है। आगे देखेंगे मैक्स मूलर ने आर्यों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया माना है। तो याद रखिएगा, यानी आर्य लोग कहाँ के रहने वाले थे, तो वे मध्य एशिया के रहने वाले थे। ये कई बार क्वेश्चंस आपको पूछा गया है। भारत में आर्य सर्वप्रथम सप्त सिंधु क्षेत्र में बसे थे। यह क्षेत्र आधुनिक पंजाब और तथा उसके आसपास का क्षेत्र कहलाता है। तो याद रखिएगा, सबसे पहले भारत में आर्य लोग आकर जो बसे वह सप्त सिंधु वाले क्षेत्र में, सप्त जो सात नदियां जो है आकर के जहां पर मिल रही है उस स्थान पर जाकर के सप्त सिंधु प्रदेश उसको बोलते हैं, वहां पर जाकर के आर्य लोग बसे हुए थे। और ये लोग कहाँ से आए थे? ये मध्य एशिया के रहने वाले थे। उम्मीद करते हैं कि सारे कंटेंट आपके क्लियर हो रहे होंगे। जब आप एमसीक्यू कीजिएगा बड़ा ही मज़ा आएगा। तो कोशिश यही कीजिएगा कि मैक्सिमम आप पहले पढ़ाई कर लीजिए, उसके बाद एमसीक्यू कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। ऋग्वैदिक आर्य कई छोटे छोटे कबीलों में विभक्त थे। ऋग्वैदिक साहित्य में कबीले को जन कहा गया है। तो याद रखेंगे ऋग्वैदिक जो काल है उसमें छोटे छोटे कबीले को या छोटे छोटे स्थानों को किस नाम से जाना गया है, तो उसको जन कहा गया है। कबीले के सरदार को राजन कहा जाता था, जो शासक होते थे वहाँ के। तो कबीले यानी कि जन के जो शासक होते थे उसको राजन कहा जाता था। तो राजन कहाँ के शासक होते थे वैदिक वैदिक काल में? तो जन के शासक को राजन कहा जाता था। आगे बढ़ते चलते हैं। सबसे छोटी राजनीतिक इकाई कुल या परिवार होती थी। परिवार को ऋग्वैदिक काल में कुल कहा जाता था।
कई कुल मिल करके ग्राम बनते थे जिसका प्रधान ग्रामीण कहलाता था। याद रखेंगे, ऋग्वैदिक काल में ग्रामों का प्रमुख जो है ग्रामीण होता था और कई ग्राम मिल करके विश का निर्माण होत करते थे जिसका प्रधान विशपति था। सबसे छोटी इकाई जन, यानी कि सबसे छोटी इकाई अगर देखेंगे, सबसे छोटी राजनीतिक इकाई तो परिवार होती थी। परिवार के मिलने से ग्राम बनता था और ग्राम के मिलने से विश बनता था और विश जो है मिल करके जन होता था और जिसका प्रधान राजा होता था। इस प्रकार से आप देख लीजिए, सबसे छोटी जन जो होगा, सबसे छोटी स्थान पे, और उसको हम लोग पढ़े अभी। तो फिलहाल आप देख लीजिएगा, सबसे छोटी इकाई परिवार, उससे मिलकर के बनते हैं ग्राम, ग्राम के मुखिया जो होते हैं प्रधान ग्रामीण, और कई ग्राम मिलकर के बीस, और बीस का मुखिया बीसपति, कई बीस मिलकर के जन, और जन का जो मुखिया होता था राजा हुआ करता था। ऋग्वेद में जन 275 बार तथा बीस 175 बार उल्लेख किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट, ऋग्वेद में जन शब्द का, जन का प्रयोग कितने बार किया गया है? 275 बार। वहीं 20 का प्रयोग 170 बार किया गया है। दोस्तों लगातार 2 से 3 घंटे, 2 घंटे आप हमारे साथ बिता लीजिए, 14 दिन दो सा-, दो घंटे बिताइए, 14 से 15 दिन। ये 14 जो प्रकार की चीज़ें आपसे पूछने की कही गई है ना एग्जाम्स में, मुझे नहीं लगता है कि कुछ बच जाने वाला होगा। लगातार देखिए वीडियो को और आगे बढ़ जाइएगा। सभा, समिति, विदत एवं गण राजनीतिक संस्थाएं थी। परिवार पितृसत्तात्मक था और सिंधु सभ्यता में परिवार कैसा था? मातृसत्तात्मक। वहीं पर जो वैदिक काल थे उसको पितृसत्तात्मक कहा जाता था, जिसको फॉलोइंग आज भी लोग कर रहे हैं। नाम से से कह देते कि मातृसत्तात्मक है, लेकिन देखिएगा पुरुषों का वर्चस्व आज भी हमारे समाज में अधिक रहा है। समाज में वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित थी। समाज में वर्ण व्यवस्था आपके काम से बांटा जाता था, किस काम को आप करते हैं उसी हिसाब से आपका वर्ण निर्धारित होगा। ऋग्वेद में 10वें मंडल के पुरुष सूक्त में 4 वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र का उल्लेख किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट। ऋग्वेद के 10वें मंडल में पुरुष सूक्त चार वर्णों का, पुरुष सूक्त में 4 वर्णों का वर्णन किया गया, जिसमें ब्राह्मण पहले, क्षत्रिय दूसरे नंबर पर, वैश्य तीसरे नंबर पर और चौथे नंबर पर शूद्र का उल्लेख किया गया है। सोम आर्यों का मुख्य पेय था तथा यौ जौ का मुख्य खाद्य पदार्थ था। देखेंगे तो कहते हैं कि स-, ए, आर्यों का सबसे प्रमुख जो पेय पदार्थ था उसको सोम कहते थे तथा सबसे मुख्य खाद्य पदार्थ जो था उसको जौ यानी उस समय यौ के नाम से जाना जाता था। समाज में स्त्रियों की स्थिति अच्छी थी। इस समाज में विधवा विवाह, नियोग प्रथा तथा पुनर्विवाह का प्रचलन था, लेकिन पर्दा प्रथा, बाल विवाह तथा सती प्रथा प्रचलित नहीं थी। तो इसमें सबसे पहले विधवा विवाह होता था। नियोगी प्रथा ये था। नियोगी प्रथा का मतलब होता है दोस्तों कि अगर किसी स्त्री का जो है हस्बैंड यानी कि उसका पति मर गया किसी कारणवश, तो वो अपने घर में ही किसी व्यक्ति से, मतलब अपने से छोटे जो होते उनसे शादी करके और बच्चे उत्पन्न कर सकते थे। ये नियोग प्रथा थी। उसमें पुनर्विवाह का प्रचलन था, लेकिन पर्दा प्रथा नहीं था। बाल विवाह जो थी वह था। सती प्रथा का प्रचलन, बाल विवाह तथा सती प्रथा का प्रचलन नहीं था। तो बता देंगे, क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए निम्नलिखित में से किसका प्रचलन सैंधव ये वैदिक काल में नहीं था, ऋग्वैदिक काल में। तो देख लीजिए बाल विवाह और सती प्रथा वहाँ पर मान्य नहीं थी। अब हम लोग देखने जा रहे हैं ऋग्वैदिक कालीन नदियाँ, बहुत इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। ऋग्वैदिक काल की नदियों के बारे में हम लोग अब जानकारी लेंगे। कहता है कुभू कुर्रम आधुनिक नाम उसका है, प्राचीन नाम कुभा था, ये आधुनिक नाम अब काबुल में, आधुनिक नाम काबुल, प्राचीन नाम कुभू का जो था वह क्या था, कुर्रम था। उसके बाद देख लेंगे दूसरा नाम वितस्तता का आधुनिक नाम जो है वो झेलम है, पुरुषनी का रावी है, विपाशा का ब्यास है, द्विसद्वी का घग्गर है और सुवास्तु का स्वास्थ्य है। इसमें से ज़्यादा आपको ध्यान नहीं रखना है, बस याद रखना है कि वितस्तता का क्या है आधुनिक नाम झेलम, पुरुषनी का क्या है रावी, विपाशा का क्या है ब्यास। बस एक और याद रखिए कुभा काबुल के नाम से जाना जाता है। अब कुछ याद रखने की इसमें आवश्यकता नहीं है। आइए दोस्तों देख लेते हैं। ऋग्वेद में उल्लिखित सभा नदियों में सरस्वती सबसे अधिक महत्वपूर्ण तथा पवित्र मानी जाती थी। तो पूछा जाएगा कि बताइए ऋग्वेद में जो उल्लेख किया गया है नदियों का, उसमें सबसे अधिक जो है आपको शुद्ध किसको माना गया है, महत्वपूर्ण किसको माना गया है, तो याद रखिएगा सरस्वती नदी को। ऋग्वैदिक काल के देवताओं में सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता इंद्र को तथा उसके उपरांत अग्नि को, उसके बाद वरुण को महत्व दिया गया है। तो पूछा जाएगा ऋग्वैदिक काल में सबसे सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण देवता थे वह कौन थे, थे इंद्र देवता, जो कि वर्षा के देवता माने गए हैं। ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर अर्थात किलों को तोड़ने वाला कहा गया है और ऋग्वेद में इसके लिए 250 सूक्त दिया गया है। हालांकि उस समय इस इंद्र के बदले में पुरंदर, जिसका मतलब किलो को तोड़ने वाला है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बातें समझ रहे होंगे। एक एक करके समझते चलिए, उसके बाद एमसीक्यू कर, MCQ करने में बड़ा मजा आएगा। उत्तर वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल के राजनीतिक संगठन की मुख्य विशेषता बड़े राज्यों तथा जनपदों की स्थापना थी। याद रखेंगे राजत्व के दैवी उत्पत्ति के सिद्धांत का सर्वप्रथम उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया है। आगे देखेंगे इस काल में राजा का महत्व बढ़ा, इस, इसका पद वंशानुगत हो गया। तो किस काल में जो है राजा का पद वंशानुगत हो गया कि मेरे मरने के बाद मेरे पुत्र, पुत्र के मरने के बाद उसका पुत्र, ये वाली बात आई उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल में परिवार पितृसत्तात्मक थे, याद रखिए ऋग्वैदिक काल में भी थे, लेकिन सिंधु सभ्यता में मातृसत्तात्मक थे। संयुक्त परिवार की प्रथा विद्यमान थी, इसमें लोग संयुक्त रूप से एक ज्वाइंट फैमिली के साथ रहा करते थे।
समाज स्पष्ट रूप से चार वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र में बटा हुआ था। ये अभी तक वर्ण व्यवस्था कर्म के बदले जाति का हो गया। याद रखेंगे, पहले कर्म के आधार पर यानी कि वैदिक काल में कर्म के आधार पर जाति को, जाति व्यवस्था को बांटा गया था समाज का, लेकिन जब उत्तर वैदिक काल आ गया तो उसमें जाति को आधार बना दिया गया है वर्णों को बांटने के लिए। याद रखेंगे, स्त्रियों की स्थिति अच्छी नहीं थी। याद रखेंगे, वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में तो स्त्रियों की अच्छी स्थिति थी, लेकिन जैसे उत्तर वैदिक काल में आ जाइएगा वहाँ पर स्थितियों की स्थितियाँ स्त्रियों की ठीक नहीं रही। उन्हें धन संबंधी तथा किसी प्रकार के राजनीतिक अधिकार नहीं थे। कह जबालोपनिषद में सर्वप्रथम चार आश्रमों ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ एवं संन्यास का विवरण मिलता है। याद रखेंगे, धार्मिक एवं यज्ञीय कर्मकांडों में जटिलता आई है। इस काल में सबसे प्रमुख देवता प्रजापति थे, जिसको ब्रह्मा कहा गया है, विष्णु एवं रुद्र जिसको शिव थे। याद रखेंगे, तो प्रजापति को ही प्रमुख देवता ब्रह्मा थे उत्तर वैदिक काल में। उम्मीद करते हैं सारे कंटेंट आपको समझ में आ रहे होंगे। आगे देखेंगे, लोहे के प्रयोग का सर्वप्रथम साक्ष्य एक हजार ईस्वी पूर्व में उत्तर प्रदेश के ये अतरंजखेड़ी उत्तर प्रदेश से मिलता है। याद रखेंगे, षड्दर्शन एवं उनके रचयिता बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। षड्दर्शन एवं उनके रचयिता देख लीजिएगा। सबसे पहले पूछ दिएगा सांख्य दर्शन के रचयिता कौन है? कपिल। योग के पतंजलि, न्याय के गौतम, पूर्व मीमांसा का जैमिनी, उत्तर मीमांसा का बादरायण और वैशेषिक का कणाद एवं उलूक। याद रखेंगे, तो दर्शन जो होते हैं षड्दर्शन में रचयिता कौन थे? तो सांख्य को याद रखना है, योग्य को और न्याय को। पूर्व मीमांसा एक बार याद रखिएगा। ये आप एक दो तीन चार को याद रखिए, बाकी को भूल जाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम आपको आदेश दे रहे हैं, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, इसको भूल जाइए, लेकिन इस चार को मत भूलिएगा। सांख्य दर्शन के रचयिता कपिल हैं, योग के पतंजलि हैं, न्याय के गौतम हैं, पूर्व मीमांसा के जैमिनी हैं। उम्मीद कीजिए सेवन सेवन फेज क्या आप पीपीएस से निकाल लीजिएगा अगर हमारे इस वीडियो को लगातार देखिएगा, और उम्मीद कीजिए सारे कंटेंट हम आपको पेश करने की कोशिश करेंगे। अब देखते हैं वैदिक साहित्य क्या है। तो वेदों के चार, वेद की संख्याएं जो है चार है, इसको वैदिक साहित्य कहते हैं। वैदिक साहित्य चार वर्गों में बांटा गया है। पहला नंबर ऋग्वेद आता है, यह प्राचीनतम वेद है, इसमें दस मंडल तथा दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं। इसकी भाषा पद्यात्मक है, इसमें इससे गायत्री मंत्र का उल्लेख होता है जो सूर्य से संबंधित देवी सावित्री को संबोधित है। बहुत इंपॉर्टेंट। तो बताएंगे सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो वह ऋग्वेद है। इसमें कुल कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं। कुल कितने सूक्त हैं? तो दस सौ अट्ठाईस है। और याद रखेंगे इसमें से, इसी में से गायत्री मंत्र लिया गया है और इसको पढ़ने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? शायद मुझे लगता है होत्री कहते हैं। आगे बढ़ते चल सामवेद, जो इंपॉर्टेंट है उसी को मैं लेकर के आया हूँ, एकदम कंटेंट को खींच करके निकाला गया है एनसीईआरटी से।
इसमें संकलित मंत्रों को यज्ञ के अवसर पर देवताओं की स्तुति के लिए गाया जाता है। तो क्वेश्चन पूछ देगा कि बताइए वह कौन सा वेद है जिसमें उपस्थित रहने वाले मंत्रों को गाया जाता है, या संगीत का जननी जो है किस वेद को कहा जाएगा? सामवेद हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं, कहते हैं कि भारतीय संगीत का मूल जो कहा जाता है वह सामवेद ही है। अथर्ववेद देखेंगे, यह एकमात्र ऐसा वेद है जिसकी रचना पद्य एवं गद्य दोनों में किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट, पद्य एवं गद्य दोनों में किया गया है। यजुर्वेद, यजुर से युगल याद रखेंगे, युगल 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 माने दो, युगल मतलब क्या होता है? दो, तो दो मतलब क्या? गद्य और पद्य। तो यजुर्वेद का निर्माण जो है पूछ देगा कि बताइए वह कौन सा वेद है जिसमें सभी चीज़ें जो लिखी गई हैं वे गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है, यानी इसको मतलब एक कहानी के रूप में भी पढ़ सकते हैं, मतलब पढ़ के भी या फिर उसको गा कर भी आप समझ सकते हैं। ये गद्य और पद्य दोनों में है यजुर्वेद। आगे यह मूलतः कर्मकांड प्रधान ग्रंथ है। कर्मकांड किससे लिया जाता है? यजुर्वेद से। अथर्ववेद देख लीजिएगा, इसमें ब्रह्म ज्ञान, औषधि प्रयोग, रोग निवारक जंत्र तंत्र मंत्र, टोना टोटका यानी कि जादू टोना जो है किस वेद में है? तो जादू टोना वाला वेद अथर्ववेद है। और उसके बाद औषधि वाला वेद भी कौन सा है? अथर्ववेद है। गद्य और पद दोनों कौन है? यजुर्वेद है। संगीत की जननी किसे कहते हैं? सामवेद को। सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद को। उम्मीद करते हैं कि सारा बात आपको समझ में आ रहा होगा, एक भी चीज हम आपको छोड़ेंगे नहीं। ब्रह्म विषयक होने के कारण इसे ब्रह्म विद्या भी कहते हैं, उपनिषद। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, मैं जो जो बता रहा हूं उसी को ध्यान में रखना है। ब्रह्म विषयक होने के कारण इसे ब्रह्म विद्या भी कहा जाता है। इसमें आत्मा, परमात्मा एवं संसार के संदर्भ में प्रचलित दार्शनिक विचारों का संग्रह मिलता है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि उपनिषद की संख्या कितनी है? 108। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते, इससे के एक मुंड को उपनिषद से लिया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट, बस इसका पॉइंट ये 108 है संख्याएं। सत्यमेव जयते मुंड को उपनिषद से लिया गया है। आगे बढ़ते हैं, वेदांग। वेदों के अर्थ को समझ समझने एवं सूक्तियों के सही उच्चारण के लिए जो रचना की गई उसको वेदांग कहते हैं। तो वेदों को अर्थ को समझने के लिए जो बनाया गया उसे क्या कहेंगे? वेदांग कहेंगे। वेदांग की संख्याएं छः हैं और तुरंत परे उपनिषद की संख्या 108 है। वेद कितने हैं? चार है। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद एवं ज्योतिष, ये कुल मिलाकर के वेदांग छः होते हैं। आगे बढ़िए, स्मृति कहता है स्मृतियों को धर्मशास्त्र भी कहा जाता है। मनु स्मृति सबसे प्राचीन है जिसकी रचना 200 ईस्वी पूर्व में से 100 ईस्वी के बीच में की गई थी। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो मनु स्मृति है उसका नाम क्या है? मनु स्मृति। आगे बढ़ते चलते हैं दोस्तों, पुराण।
पुराण कितने हैं? पुराणों की संख्याएं 18 है। सर्वाधिक प्राचीन एवं प्रमाणिक मत्स्य पुराण है, इसमें विष्णु के 10 अवतारों का उल्लेख किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट। पुराणों की संख्या पहले याद रखिएगा 18 है। सर्वाधिक प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण। इसमें किसके बारे में बताया गया है? तो विष्णु के 10 अवतार। पूछा जाएगा विष्णु के 10 अवतार जो हैं वह कहाँ वर्णन किया गया है? तो विष्णु के ही उप अवतार जो हैं श्री राम हैं। याद रखिएगा, इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सर्वाधिक प्राचीन एवं प्रमाणिक मत्स्य पुराण है जो इसमें विष्णु के 10 अवतारों का उल्लेख करता है। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि बहुत आसानी पूर्वक आप समझते चले जा रहे होंगे और कोई समस्या आपको नहीं आ रही होगी, और हम पूरी प्रयास करेंगे कि आसानी से आपको सरल भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे। आइए, जैन धर्म और बौद्ध धर्म, ये तो एक इंपॉर्टेंट कंटेंट होता है, इसको समझिए। जैन और बौद्ध धर्म, जैन धर्म, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे, इन्हें इस धर्म का संस्थापक भी माना गया है। तो जैन धर्म के संस्थापक कौन है? ऋषभदेव। जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर हुए। महावीर स्वामी जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे, इन्हें जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो जैन धर्म का जो संस्थापक कौन है? तो ऋषभदेव। वास्तविक जब शब्द जोड़ दे तो वो कौन हो जाएंगे? महावीर स्वामी। ये 24वें थे। तो किया गया है। उम्मीद करते हैं सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। महावीर ने 5 महाव्रतों के पालन का उपदेश दिया। ये 5 महाव्रत है सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह एवं ब्रह्मचर्य। याद रखिएगा, इनमें से शुरू से 4 ठो महाव्रत जैन धर्म में था। तीर्थ तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के थे, जिसको देखेंगे ये चार जो आपके पास पांच गो महाव्रत दिखाई दे रहा है, इसमें से चार जो दिखाई दे रहे हैं ना लगातार, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ये जो है किसके द्वारा? पार्श्वनाथ के द्वारा दिए गए थे। अंतिम महाव्रत जो था ब्रह्मचर्य महावीर स्वामी ने जोड़ा था, जो जैन धर्म का धर्म आ, जो जैन धर्म में जोड़ा गया। इस प्रकार से जैन धर्म में कुल पांच ठो महाव्रत हो गए। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है एक बिंदु, जैन धर्म अनिश्वरवादी था। देखेंगे अनिश्वरवादी था जैन धर्म। थोड़ा सा महावीर स्वामी जी के बारे में परिचय ले लेते हैं। जन्म महावीर स्वामी का कुंड ग्राम वैशाली में स्थान था। हुआ कब था? 540 ईस्वी पूर्व। पिताजी का नाम सिद्धार्थ, ज्ञात्रिक क्षत्रिय कुल के थे। माता का नाम त्रिशला, लिच्छवी शासक चेटक की ये बहन थी। पत्नी का नाम यशोदा था। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट। आगे देखेंगे, पत्नी का नाम यशोदा। गृह त्याग इन्होंने 30 वर्ष की आयु में किया। उसके बाद तपस्थ, इसमें थोड़ा सा 30 और 31 भी कहीं कहीं देखने को मिल जाता है, घबराइएगा नहीं। और आप जो है आगे देखिएगा, जृंभिक ग्राम ऋजुपालिका नदी के किनारे जो है महावीर स्वामी ने जो क्या किया था, लगातार तपस्या किया। 12 वर्षों की तपस्या के बाद 30 और 12 42 होते हैं, इनको जो ज्ञान की प्राप्ति हुई इसको कैवल्य कहते हैं। याद रखिएगा, वहाँ यहाँ पर देख कैवल्य का प्राप्ति 12 वर्षों की तपस्या के बाद महावीर स्वामी को मिला। ऋजुपालिका नदी के किनारे रिम्बिक ग्राम में, यानी जिरिम्बिक ग्राम में। निर्वाण, इन्होंने निर्वाण यानी कि इनकी मृत्यु हो गई चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में पावापुरी, जहां पर उनका आज भी स्थल बनाया गया है। आगे देखते चलते हैं। कालांतर में जैन धर्म दो संप्रदायों श्वेतांबर एवं दिगंबर में बट गया। श्वेतांबर संप्रदाय के अनुयायी श्वेत वस्त्र धारण करते थे, जबकि दिगंबर संप्रदाय के अनुयायी वस्त्रों का परित्याग करते थे। यानी कि कालांतर में जैन धर्म कितने भागों में बट गया? दो भागों में। देख लीजिएगा जैन महासंगतियाँ, याद रखेंगे महासंगति पढ़ लेंगे तो मुख्य रूप से जैन धर्म में दो जो है महासंगतियाँ हुई हैं। उसमें से पहली महासंगति जो हुई है 322 ईस्वी पूर्व ईस्वी पूर्व से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व में स्थल था पाटलिपुत्र में। पूछ दिया जाएगा कि प्रथम जैन संगीति कहाँ हुआ था, तो प्रथम जैन संगीति पाटलिपुत्र में हुआ था। इसकी अध्यक्षता किया था स्थूलभद्र ने। और जैन धर्म दो भागों में बट गया, श्वेतांबर और दिगंबर, जो श्वेत वस्त्रों का धारण करता था और एक वर्ग वस्त्रों का परित्याग करता था। द्वितीय जो हुआ वो पाँच सौ बारह ईस्वी में वल्लभी में हुआ। देव रिधिगणी जो है क्षमाश्रमण जो है धर्म ग्रंथों को लिपिबद्ध किया गया था। तो दो ठो मुख्य संगीतियाँ हुई हैं, पहला नंबर पाटलिपुत्र में और दूसरा नंबर वल्लभी। और पहले पाटलिपुत्र के जो अध्यक्ष हैं स्थूलभद्र जी हैं। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला पॉइंट बढ़िया से पढ़ लीजिए। महावीर स्वामी ने अपने उपदेश प्राकृत भाषा में दिया था। तो महावीर स्वामी के जो उपदेश थे वह कौन सा भाषा था? प्राकृत भाषा जो था एकदम बिल्कुल इतने साधारण नहीं था जिसको आसानी से समझा जा सके। यही कारण है कि जैन जैन धर्म जो है दोस्तों ज़्यादा फेमस नहीं हुआ। वहीं पर जो बौद्ध धर्म के संस्थापक थे उन्होंने एकदम पाली भाषा के इन लोगों ने इस्तेमाल किया था, एकदम आसानी पूर्वक से समझ जाने वाली भाषा का। तो आइए देखते हैं बौद्ध धर्म अब पढ़ने शुरू करते हैं। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे। आगे देखेंगे गौतम बुद्ध का परिचय पहले ले लेते हैं। गौतम बुद्ध जी का जन्म लुम्बिनी ग्राम कपिलवस्तु में हुआ था। याद रखेंगे लुम्बिनी लुम्बिनी में कपिलवस्तु में हुआ था, जो नेपाल वाले क्षेत्र में आता है। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। याद रखेंगे पिताजी का नाम सुदोधन, शाक्यगण के ये प्रधान थे। माता का नाम महामाया, कोलियगण की राजकुमारी थी। याद रखेंगे पत्नी का नाम यशोधरा, एक इनका पुत्र भी था जिनका नाम राहुल था। उनतीस वर्ष की अवस्था में अचानक इनको ऐसा लगा कि हमें अपने घर को छोड़ देना चाहिए और तपस्वी बन जाना चाहिए। तो उनतीस वर्ष की अवस्था में वो अपने घर से निकल चुके थे। इस क्रिया को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। महावीर गौतम बुद्ध जी का बाहर निकलने यानी कि घर छोड़ने की प्रक्रिया महाभिनिष्क्रमण कहलाती है। उसके बाद तपस्थल उरुवेला निरंजना नदी के किनारे इन्होंने क्या किया था? तपस्या किया था, जहां पर उनको केवल की अर्थात उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। तो ज्ञान की प्राप्ति उनको 35 वर्ष की अवस्था में प्राप्त हुआ, छः वर्षों की लगातार तपस्या के बाद। महापरिनिर्वाण अर्थात इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व कुशीनगर में हो गया था।
दोस्तों देख लेते हैं क्या कुछ और भी पॉइंट है, तो बिल्कुल हम देखेंगे गौतम बुद्ध से संबंधित, यानी अभी हम जैन धर्म के प्रमुख बिंदुओं को पढ़ रहे हैं। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया। बुद्ध ने सांसारिक दुखों के बारे में चार आर्य सत्य बताए थे। याद रखेंगे, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, ऋषिपत्तनम स्थान था, वहाँ पर उन्होंने ऋषिपत्तनम के सारनाथ में दिया था। बुद्ध ने सांसारिक दुखों के बारे में चार आर्य सत्य बताते हैं और ये है दुख, दुख समुदाय, दुख विशेष, दुख निरोधक, गामिनी प्रतिपदा। दुखों से छुटकारा पाने के लिए बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग का उपदेश दिया था। अपने आप में एक और इम्पोर्टेंट है कि बुद्ध के अनुसार अगर आप चाहते हैं कि दुखों से छुटकारा आपको मिल जाए तो आपको अष्टांगिक मार्ग जो है अपनाना पड़ेगा। आगे बढ़ते चलते हैं। सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, उसके बाद सम्यक कर्मान, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति तथा सम्यक समाधि, ये प्रत्युत्पन्नता को गौतम बुद्ध की शिक्षाओं का सार कहा गया है। इतने याद नहीं रखना है, याद रखेंगे किसके द्वारा गौतम बुद्ध कहते थे कि दुखों से छुटकारा पाया जाएगा, अष्टांगिक मार्ग। बौद्ध धर्म अनिश्वरवादी तथा अनात्मवादी था। याद रखेंगे बुद्ध संघ एवं बुद्ध संघ एवं धम्म, ये तीन बौद्ध धर्म के त्रिरत्न थे। तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन थे? बुद्ध, संघ एवं धम्म। आगे है बुद्ध के जीवन से संबंधित कुछ प्रमुख घटनाएं हैं। तो बुद्ध की जन्म का प्रतीक जो था कमल एवं साण, गृह त्याग घोड़ा, ज्ञान पीपल का वृक्ष, निर्वाण पद चिन्ह और मृत्यु स्तूप था। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट था। आगे बढ़ते हैं। जातक कथाओं में गौतम बुद्ध की जीवनी संबंधी कहानियां हैं। तो जातक कथाओं में किनके बारे में लिखा गया है? गौतम बुद्ध के बारे में। बौद्ध ग्रंथों सूत पिटक, विनय पिटक तथा अभिधम्म पिटक को सामूहिक रूप से त्रिपिटक कहते हैं। तो त्रिपिटक का संबंध किधर है? बौद्ध धर्म से है। तो सूत पिटक, विनय पिटक तथा अभिधम्म पिटक को सामूहिक रूप से त्रिपिटक कहा गया है। त्रिपिटक की भाषा पाली है और महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिया था। ये आसान एवं सरल भाषा था जो आसानी से उस समय लोगों को आसानी पूर्वक समझ में आ जाता था। कालांतर कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान तथा, याद रखेंगे, हीनयान तथा महायान दो शाखाओं में हो गया। हीनयान शाखा के अनुयायियों ने गौतम बुद्ध के मूल उपदेशों को स्वीकार किया, जबकि महायान शाखा के अनुयायियों ने बुद्ध की मूर्ति की पूजा प्रचलन शुरू किया। तो इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए कि जो बौद्ध धर्म दो शाखाओं में बटा, उसका कौन सा शाखा जो था वह मूर्ति पूजा का समर्थन करता था? तो महायान। हीनयान इसका स्वीकारता नहीं देता था। याद रखेंगे, महायान शाखा अनुयायियों जो था वह बुद्ध धर्म की मूर्ति का पूजा करता था। एक अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको देख लीजिएगा।
संगीति जो है स्थल, शासनकाल, समय और अध्यक्ष कौन थे, बहुत इंपॉर्टेंट। प्रथम जो है बौद्ध संगीतियाँ मुख्य रूप से ऐसे तो चार, कई कई किताबों में इसकी संख्याएं पाँच भी बता दी गई हैं, लेकिन अभी फिलहाल चार हम देखते हैं। बौद्ध संगीतियाँ, प्रथम बौद्ध संगीति राजगिरी में हुआ था, शासनकाल अजातशत्रु के समय चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, अध्यक्ष महाकश्यप थे। द्वितीय बौद्ध संगीति वैशाली में हुआ, कालाशोक चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व इसका समय था। सर्वकामी यानी सब्बाकामी उनका नाम था, अध्यक्ष जो थे वह सब्बाकामी थे। तो प्रथम राजगिरी में अजातशत्रु के समय, वैशाली में कालाशोक के समय, सर्व सर्वकामी या सब्बाकामी दूसरे के अध्यक्ष थे, महाकश्यप पहले के। तीसरे के देख लेंगे, या तृतीय बौद्ध संगीति जो हुआ था दोस्तों वह आपके पाटलिपुत्र में हुआ, पटना में। अशोक इसके शासनकाल थे के समय था, दो सौ पचास ईस्वी पूर्व में मोगलित तिस जो था वह इसके अध्यक्ष रहे हैं। चतुर्थ बौद्ध संगीति जो है कुंडलवन कनिष्क जो है उसके शासनकाल में हुआ और इस जो ईस्वी प्रथम शताब्दी में, और वसुमित्र जो हैं इसके अध्यक्ष रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट है, आगे बढ़ते चलिए, जब पढ़े रहिएगा तो कंटेंट आपके दिमाग में रहेगा, आसानी से आप इसको खोज लीजिएगा। प्राचीन भारत में प्रचलित संप्रदाय एवं संस्थापक, संप्रदाय कौन थी? आजीवक संप्रदाय संस्थापक मखलीपुत्र गोसल संप्रदाय, घोर अक्रियावादी पूरन कश्यप। ये छोड़ दीजिएगा, अगर कोई बड़ा कंपटीशन आप तैयारी कर रहे हैं, बीपीएससी वगैरह या सिविल कोई तैयारी कर रहे हैं, तब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वरना इसको ज़्यादा आप ध्यान में मत रखिएगा। महाजनपदों का उदय पढ़ लेते हैं। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व के आसपास कृषि में नवीन तकनीक तथा लोहे के प्रयोग के कारण विशेष उत्पादन होने लगा। कृषि विशेष से व्यापार एवं वाणिज्य को बल मिला, जिससे दूसरी नगरीय क्रांति आई। इस कारण उत्तर वैदिक काल की जनपद महाजनपद में परिवर्तित हो गई। ये सब ज़्यादा ध्यान मत रखिएगा, मैं जो बोल रहा हूँ उसको ध्यान रखिएगा। महाजनपदों की कुल संख्या बस सोलह याद रखिएगा, जिसका उल्लेख कहाँ किया गया है? बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में। ये याद रखिएगा कि महाजनपदों की संख्या भारत में कुल कितने थे? सोलह। इसका कहाँ उल्लेख किया गया? तो एक बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय, या फिर आप कह सकते हैं इसको महावस्तु एवं जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में भी इसका उपयोग किया गया है। अगर अंगुत्तर कह देगा बौद्ध ग्रंथ किसमें, तो अंगुत्तर निकाय, और कह दे कि जैन ग्रंथ ही किसमें, तो भगवती सूत्र में मिलता है। इसमें मगध, कोमल, वत्स एवं अवंतिक सर्वाधिक शक्तिशाली माने गए थे। आगे बढ़ते चलते हैं, आगे हम लोग बढ़ने की कोशिश करेंगे और बढ़ते हुए चलेंगे। आइए देख लेते हैं।
अब हम लोग करेंगे महाजनपद की राजधानियाँ, थोड़ा देख लीजिए। मगध की राजधानी राजगिरी और उसके बाद अवंती की राजधानी जो थी उज्जैन, वजी की वैशाली, और वैशाली जो था वह प्रथम लोकतांत्रिक व्यवस्था लाने वाला था। कोसल की श्रावस्ती, ये सब उतने ज़्यादा ध्यान मत रखिएगा, मैं जो कह रहा हूँ उसको ध्यान रखिए आप अपने एग्जाम्स के लिए। मगध राजगिरी याद रखिएगा, वज्जी वैशाली याद रखिएगा, कोसी वाराणसी याद कर लीजिएगा और अंग का चंपा याद कर लीजिएगा। बाकी सबको छोड़ दीजिए, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। एक तो और देखिए गंधार तक्षशिला, बस ये आगे देखेंगे मगध साम्राज्य। आइए स्टार्ट होता है मगध साम्राज्य। ईसा पूर्व के 16 महाजनपदों में मगध सर्वाधिक शक्तिशाली महाजनपद था। याद रखेंगे ईसा पूर्व के 16 महाजनपदों में मगध सर्वाधिक, यानी कि 16 महाजनपदों में सबसे ज़्यादा सर्वाधिक शक्तिशाली महाजनपद कौन था? तो मगध। प्राचीन भारत में साम्राज्यवाद की शुरुआत या विकास का श्रेय मगध को दिया जाता है। सबसे पहले मध्य मगध साम्राज्य में सबसे पहला वंश जो था वह हर्यक वंश था। 544 ईस्वी पूर्व से 412 ईस्वी पूर्व कुछ ही समय में अब तुरंत जो है खत्म होने वाला है प्राचीन। उसके बाद हम लोग मध्य पढ़ेंगे। घबराइए मत, जितना आप दूरी बढ़ाइएगा फिर कुर्सी आपको मिलने वाला नहीं है। अगर कुर्सी पर लगातार आप सोचते हैं कि एकदम शान से बैठें और उसके बाद उठें, पढ़ाएं और आगे जीवन में हमेशा ज़िंदगी में कुर्सी आपके जीवन में लगा रहे आपके पीछे पीछे, तो थोड़ा सा तो आपको बैठने की आदत ज़रूर डालना होगा हमारे साथ। देखिए हम रिकॉर्ड कर रहे हैं आपके, आपके लिए, तो हमें कोई परेशानी नहीं है क्योंकि हमारे भी ज्ञान बढ़ रहे हैं और साथ से सोच कोशिश करता हूं कि आप भी आगे बढ़ जाइए। हर्यक वंश 544 ईस्वी मगध साम्राज्य का पहला वंश था ये। हालांकि महाभारत और रामायण में बृहदत्त को जो है पहला बताया गया है, इतना बस याद रखिएगा कि वो हर्यक वंश से उसके पहले बृहदत्त वंश को जो है वह मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य का पहला वंश बताया गया है दो ग्रंथों में। मगध साम्राज्य की महत्ता का वास्तविक संस्थापक बिंबिसार है, याद रखिएगा। बिंबिसार 544 ईस्वी से 492 ईस्वी, ईस्वी पूर्व था, ये उस समय तक शासन किया। उसकी राजधानी गिरिव्रज यानी राजगिरी थी। हर्यक वंश में बिंबिसार जो है वो मगध की राजधानी कहाँ रखता था, तो याद रखिएगा सबसे पहले कि वह गिरिव्रज। यही कारण है कि आज भी मगध का पूछा जाता है कि मगध का प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी, राजगिरी। बिंबिसार ने वैवाहिक संबंधों के आधार पर अपनी राजनीतिक स्थिति सुदृढ़ किया। जहां उसको लगता था कि गड़बड़ी होने वाली है वहीं पर किसी से न किसी से राजकुमारियों से या उस क्षेत्र के राजकुमारी शादी कर लेता था, आसानी पूर्वक उस क्षेत्र को वो जीत जाता था। इसके बाद देखेंगे बिंबिसार ने अपने, आगे देखेंगे अगला बिंदु है, बिंबिसार ने अपने राजकीय चिकित्सक जीवक को पड़ोसी राज्य अवंती के शासक चंड प्रद्योत महासेन की चिकित्सा के लिए भेजा था। तो याद रखिएगा, पूछ देगा कि जीवक जो था चिकित्सक वह किसके दरबार में था, तो बिंबिसार के दरबार में, हर्यक वंश के संस्थापक के। आगे बढ़ते हैं, बिंबिसार को उसके पुत्र अजातशत्रु चार सौ बानवे से चार सौ साठ के बीच में जो शासन जो रहा ने बंदी बनाकर सत्ता पर कब्जा जमाया। अजातशत्रु को कुणिक के नाम से भी जाना जाता है।
हालांकि कहा जाता है कि उसने अपने पिता को मार भी दिया था, उसको पितृहंता भी कहते हैं। याद रखिए, अजातशत्रु ने वज्जी संघ के लिच्छवियों को पराजित करने के लिए रथ, मूसल एवं महाशिलाकंटक नामक नए हथियारों का प्रयोग किया। अजातशत्रु के शासनकाल में राजगिरी के सप्तपर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। तो ये अपने आप में क्वेश्चंस कि बौद्ध संगीति का प्रथम जो आयोजन किया गया था तो वह तो आप जानते हैं कि अजातशत्रु के समय किया गया था, लेकिन यह राजगिरी में किया गया था, आप भी जानते हैं। और लेकिन वो किस गुफा में किया गया था, तो सप्तपर्णी जो गुफा थी, सप्तपर्णी, वहाँ पर किया गया था। अजातशत्रु के पुत्र उदयन था, याद रखेंगे, इसको उदयभद्र के नाम से भी जानते हैं। 460 से 444 उसका कार्य रहा है, मतलब काल रहा है। हर्यक वंश का तीसरा महत्वपूर्ण शासक था। उसने पाटलिपुत्र यानी वर्तमान पटना की स्थापना की तथा उसे अपनी राजधानी बनाया। तो क्वेश्चन पूछ देगा कि पाटलिपुत्र का संस्थापक कौन है, तो याद रखिएगा पाटलिपुत्र का संस्थापक उदयन, जिसको उदयभद्र के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा वंश मगध का शिशुनाग वंश। महत्वपूर्ण वंशों को हम लेकर के चल रहे हैं, बीच बीच में छूटे तो मत कहिएगा, क्योंकि हम सारे कंटेंट एनसीईआरटी से आप लोग के लिए निकाले हैं, महत्वपूर्ण नहीं। हर्यक वंश के सेनापति शिशुनाग ने मगध की सत्ता पर कब्जा कर शिशुनाग वंश की स्थापना की। आज अगर इतिहास खत्म हो जाएगा तो उम्मीद करिए कल हम संपूर्ण भूगोल का कंटेंट लेकर आ जाएंगे, उसके बाद संपूर्ण अगले राज व्यवस्था की कंटेंट लेकर के आ जाएंगे और इसी तरीके से पढ़िएगा। इस वंश के शासक कालाशोक काकवर्ण के शासनकाल में मगध की राजधानी वैशाली थी, जहां द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। तो शिशुनाग का सबसे जो हर्यक वंश के सेनापति शिशुनाग ने मगध की सत्ता पर कब्ज, कब्जा कर शिशुनाग वंश की स्थापना किया था। ठीक है, शिशुनाग, शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन है? शिशुनाग है। और इसका सबसे ज़्यादा प्रतापी जो राजा रहा वो कालाशोक रहा है। ठीक है, वह राजधानी वैशाली को बनाया था। द्वितीय बौद्ध संगीति उसी के शासनकाल में हुआ था। नंद वंश अपने आप में इंपॉर्टेंट, इससे तो क्वेश्चंस बच नहीं सकता, एकदम बिल्कुल आएगा। नंद वंश 344 ईस्वी से देख लेंगे 324 ईस्वी पूर्व। नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद था। उसे सर्वक्षत्रांतक अर्थात सभी क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा गया है। याद रखेंगे यह नाई परिवार से आता था। ठीक है, और यह पहला ऐसा था जो कि निचली जाति से होते हुए भी, मतलब कहें कि जिस तरह से वर्णों का विभाजन किया गया उसमें से पहला निचले कास्ट से आकर के और बनने वाला राजा था महापद्मनंद, जो था अपने आप में एक बहुत बड़ा चीज़ है ये। महापद्म ने एक छत्र राज्य की स्थापना की तथा एक राट की उपाधि धारण की। नंद वंश का अंतिम संस्थापक धनानंद था। आप जानते हैं कि धनानंद बिल्कुल क्रूर था, उसने अपने पिता की हत्या कर दिया था। जिस गुरु से सीखा उस गुरु को भी उसने मार दिया, और गुरु से सीखकर अपने पिता से, अपने भाइयों के सामने कि ऐसा ना हो कि पिताजी जो है मेरे बड़े भाइयों को सत्ता हस्तांतरित कर दे, इसलिए पिता को गले लगाते हुए और उसको इस तरीके से मार दिया, पता भी नहीं चला, लोग को समझा गले मिल रहा है और उसने उनकी हत्या कर दी था।
नंद वंश का अंतिम शासक धनानंद था। इसी के शासनकाल में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। बहुत इंपॉर्टेंट, किसके शासनकाल में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था? नंद, धनानंद के समय। याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। सिकंदर का भारत अभियान जरा देख लेते हैं। सिकंदर अपने आप में सिकंदर है भाई। सिकंदर मेसोडोनिया मकदून, मकदूनिया के क्षत्रप फिलिप का पुत्र था। अपने विश्व विजय की योजना के अंतर्गत सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया। झेलम तथा चिनाब के मध्यवर्ती प्रदेश के शासक पोरस पुरु ने सिकंदर का प्रतिरोध किया। सिकंदर एवं पोरस के बीच 326 ईस्वी पूर्व में झेलम नदी के किनारे भीषण युद्ध हुआ, जिसमें पोरस की हार हुई और इस युद्ध को वितास्तता का युद्ध या हाइडे हाइडेस्पिज का युद्ध भी कहा जाता है। तो याद रखेंगे, कहा जाएगा कि किस नदी के मध्यवर्ती जो है पोरस पुरु और सिकंदर के बीच में जो है युद्ध हुआ, तो उसमें झेलम तथा चिनाब नदी के बीच में, जिसमें पोरस की हार हो गई थी। झेलम नदी के बीच में हार हुई थी पोरस की। आगे देखेंगे, बाद में सिकंदर की सेना ने ब्यास नदी के आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। अंततः सिकंदर वापस को लौट गया था। वापस लौटते समय 323 ईस्वी पूर्व में बेबीलोन में सिकंदर की मृत्यु हो गई। तो किस जगह पर सिकंदर की मृत्यु हो गई, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है। अभी आप सिकंदर पर रहे थे, बहुत इंपॉर्टेंट सभी पॉइंट है। देखिएगा मजा आ जाएगा, कुछ समय बिताइए ना। बिल्कुल इतिहास कहते हैं ना, याद करने वाली चीज़, याद नहीं उसको दिमाग में रखने वाली चीज होती है। चंद्रगुप्त मौर्य आप सभी जानते हैं, इसके गुरु कौन? विष्णुगुप्त कौटिल्य के माध्यम से यह चंद्रगुप्त मौर्य जो है यह मगध साम्राज्य का एक प्रतापी, घोर प्रतापी राजा बना, जो कि संपूर्ण भारत को एक करने का श्रेय इसके पास जाता है। 322 ईस्वी पूर्व से तीन सौ दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व तक इसका अपना जीवन रहा है। इन्हें चाणक्य की सहायता से नंद वंश के शासक धनानंद को अपदस्थ कर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को अपने राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त के दरबार में भेजा था। तो मेगास्थनीज किसके दरबार में आया था? याद रखेंगे, चंद्रगुप्त के, मौर्य के दरबार में। सेंड्रोकोटस की पहचान चंद्रगुप्त के रूप में सर्वप्रथम विलियम जोन्स ने किया है। सेंड्रोकोटस की पहचान चंद्रगुप्त के रूप में सबसे पहले विलियम जोन्स ने किया है। और आगे देखते चलते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी अंतिम समय में जैन भिक्षु भद्रबाहु से दीक्षा लेकर श्रवण बेलगोला में कार्य क्लेश के द्वारा प्राण त्याग दिया। बिंदुसार दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व से दो सौ बहत्तर ईस्वी को अमित्रघात के नाम से भी जाना जाता है। वह आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था और बिंदुसार ने सीरिया के शासक एंटियोकस से अंजीर, मदिरा एवं दार्शनिक मांगा था। आपको पता होना चाहिए कि बिंदुसार ने सीरिया के, बिंदुसार किसका पुत्र था? चंद्रगुप्त मौर्य का। सीरिया के शासक एंटियोकस से अंजीर, मंदिरा तथा दार्शनिक मांगा था। तो उसमें उस, उसको क्या क्या मिला था? अंजीरा, अंजीर मिल गया था, मदिरा मिल गया था, लेकिन सीरिया में जो था दासों को खरीद बिक्री, आदमी का खरीद, दार्शनिक, दार्शनिक का यानी व्यक्तियों का खरीद बिक्री अलाउ नहीं था, इसलिए वह दार्शनिक यहाँ पर नहीं भेजा। अतः बिंदुसार को मांगे गए तीन वस्तुओं में से दो तो प्राप्त हुए हैं। उसके बाद अशोक आता है दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व अपनी प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए प्रतिपादित धम्म के लिए विश्वविख्यात। कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं है, हमारे इस चैनल पर बने रहिए। टोटल का टोटल इतिहास, उसको टोटल के टोटल भूगोल, टोटल हर विषय एक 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 के बाद एक आपको, फिर उसके बाद मैथमेटिक्स, फिर उसके बाद रीजनिंग, घबराइए मत। तो देखते हैं धम्म की प्रचार किसने किया था? अशोक। अशोक को प्रियदर्शनी भी कहते हैं ना। अशोक ने अपने शासन के आठवें वर्ष दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया तथा उसे जीत लिया। तो कुछ देगा कि बताइए अशोक ने अपने शासन के कौवें वर्ष उसने कलिंग पर आक्रमण किया? आठवें वर्ष। कलिंग के साथ युद्ध में, अब गला फंस रहा है बट कोई बात नहीं है, पढ़ाएंगे जरूर। कलिंग के साथ युद्ध में भारी रक्तपात को देख अशोक ने युद्ध नीति छोड़ दी, धम्म नीति का पालन किया। अशोक ने अपने बड़े भाई सुमन के पुत्र निग्रोध से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म को अपनाया। बाद में उपगुप्त ने उसे बौद्ध धर्म की क्या दी, शिक्षा दी थी। तो याद रखेंगे, बड़े भाई के पुत्र निग्रोध से प्रभावित होकर के बौद्ध धर्म अपनाया कौन? अशोक ने। और उसको दीक्षा कौन दिया था? तो उपगुप्त ने दिया था। आगे बढ़ते हैं, आगे पॉइंट है, अशोक के कलिंग युद्ध तथा हृदय परिवर्तन की जानकारी उसके तेरहवें शिलालेख से मिलता है। अशोक के कलिंग युद्ध तथा हृदय परिवर्तन की जानकारी उसके तेरहवें शिलालेख से मिलता है। और आगे बताया गया है, अशोक ने अपने शासकीय एवं राजकीय आदेशों को शिलालेखों पर खुदवा कर साम्राज्य के विभिन्न भागों में स्थापित कराया था। ये शिलालेख ब्राह्मी, खरोष्टी, अरमाइक एवं ग्रीक लिपि में थे। तो पूछ दिया जाएगा कि बताइए जो अशोक के शिलालेख थे जिसका उसका उसने प्रचार प्रसार कराया, वह किस किस भाषा में लिखे गए थे, लिपियां क्या थी? ब्राह्मी, खरोष्टी, अरमाइक, ग्रीक लिपि में लिखे गए थे। अशोक के शिलालेखों का पता सर्वप्रथम टी पैंथेलर ने लगाया था तथा इसे पढ़ने में सर्वप्रथम सफलता जेम्स प्रिंसेप को मिला। आप देखेंगे जेम्स प्रिंसेप ब्रिज पश्चिम बंगाल में है, जो तारनुमा आपको नजर आता है, वहाँ पर आप कभी गए होंगे तो पता होगा, जाइएगा तो मालूम चल जाएगा। सबसे पहले अशोक के शिलालेखों को जो लिखा गया उसमें कौन कौन पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप। मौर्य साम्राज्य में उच्च स्तर के अधिकारियों को तीर्थ कहा जाता था, जिनकी संख्याएं अठारह थी।
सबसे उच्च जो अधिकारी थे उसको क्या कहते थे? तीर्थ। कौटिल्य चाणक्य के अर्थशास्त्र तथा मेगास्थनीज के इंडिका से मौर्य साम्राज्य के बारे में विशेष जानकारी मिलती है। तो अर्थशास्त्र में जो है राजनीति का बारे में बताया गया है। मेगास्थनीज ने अपनी किताब में जो है लिखा है कि इन्होंने मतलब ये बहुत प्रभावित रहा है पाटलिपुत्र जब चंद्रगुप्त निवास करता था उस समय की बातों को। आगे देखते चलते हैं। अभी हम लोग चंद्रगुप्त पढ़ रहे थे, चंद्रगुप्त मौर्य का मौर्य वंश को पढ़ रहे थे। आगे हम लोग बढ़ते चलते हैं और आगे है मौर्य काल में विदेशी आक्रमण कौन-कौन हुए, इसको देख लेते हैं। मौर्य काल में विदेशी आक्रमण हुए कौन-कौन है, फिर आगे बढ़ेंगे। मौर्य मौर्योत्तर काल में भारत पर सबसे पहला विदेशी आक्रमण बैक्ट्रिया के ग्रीकों ने किया था। इन्हें हिंद यवन या इंडो इंडो ग्रीक के नाम से भी जाना जाता है। हिंद यवन शासकों में मिनांडर सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इसकी राजधानी साकल थी। प्रसिद्ध बौद्ध दार्शनिक जो था नागसेन के साथ मिनांडर के द्वारा किए गए वाद विवाद का विस्तृत वर्ण वर्णन मिलिंद पन्हो नामक ग्रंथ में है। इंडो ग्रीक शासकों ने भारत में सर्वप्रथम सोने की सिक्के तथा लोकयुक्त सिक्के चलाए थे। तो याद रखिएगा, किसने सबसे पहले सोने के सिक्के चलाए? इंडो ग्रीक के लोग। बस इतना जो पढ़े हैं ना ऊपर, उसमें से यही याद रखना है, इंडो ग्रीक के लोगों ने सिक्के चलाए हैं। विभिन्न ग्रहों के नाम नक्षत्रों के आधार पर भविष्य बताने की कला, संवत तथा सप्ताह के साथ दिनों का विभाजन यूनानियों ने भारत को सिखलाया है। तो किसने भारत को सबसे पहले ये सभी संवत, सप्ताह, सात दिन विभाजन ये सब सिखाया है? तो ये सारी के सारे जो हैं हमारे पास नियम यूनान देश से आया हुआ है, यूनानियों ने सिखाया है। शक देखते हैं। शक मूलतः मध्य एशिया के निवासी थे। शक शासकों में रुद्रदामन प्रथम प्रमुख एवं जूनागढ़ से प्राप्त उसका शिलालेख प्राकृत भाषा में था। बस रुद्रदामन प्रथम के ने चंद्रगुप्त के समय निर्मित सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया है, ये इंपॉर्टेंट है। आगे देखेंगे पहलव है या इसको पार्थिविन भी बोलते हैं, पार्थियन। तो पहलव मूलतः पार्थी पार्थिया के निवासी थे। ईसाई धर्म के प्रचार सेंट थॉमस भारत आया था, याद रखेंगे। इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमको नहीं लग रहा है, बस लिखा गया है, बस कंटेंट है कि आपको हमको एक के बाद हमें भी कुछ ना कुछ याद रहे इससे। कुषाण यू ची यू ची जनजाति से संबंधित है, ये पश्चिमी चीन से भारत आए हुए थे। आगे देखेंगे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कुषाण में कनिष्क जो था, एक कनिष्क कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। तो कुषाण वंश का सबसे जो प्रसिद्ध शासक था वो कौन था? वह कनिष्क था। और कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी ईस्वी में शक संबंध को प्रचलित किया था। तो किसने सबसे पहले शक संबंध को अपनाया? तो ये कौन था? कनिष्क, याद रखेंगे।
कनिष्क ने पुरुषपुर यानी पेशावर को अपनी राजधानी बनाया। मथुरा कनिष्क की द्वितीय राजधानी थी। कश्मीर में कनिष्क ने कनिष्कपुर के नाम का नगर स्थापना किया था। कनिष्क बौद्ध धर्म का अनुयायी था। उसके शासनकाल में चौथी बौद्ध संगीति की गई थी कुंडलवन कश्मीर में। आगे बढ़ते हैं, गुप्त साम्राज्य देख लेते हैं। गुप्त साम्राज्य के बारे में जानकारियां आपके सामने उपलब्ध कराएंगे थोड़ा बहुत ही। गुप्त वंश का प्रथम महत्वपूर्ण शासक चंद्रगुप्त प्रथम था, लेकिन इसके पहले श्री गुप्त तथा घटोत्कच के शासन के रूप में मिले थे। तो गुप्त वंश का संस्थापक जो रियल में था वह कौन था? श्री गुप्त था, लेकिन इसका सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कोई शासक था तो वह चंद्रगुप्त प्रथम था। आगे बढ़ते हैं, चंद्रगुप्त प्रथम से संबंधित कुछ बिंदुएं हैं। 320 ईस्वी पूर्व में चंद गुप्त संबंध की शुरुआत की थी। उसने महाराजा महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। तो किसने सबसे पहले संवत किया था? संवत वंश गुप्त संबंध की स्थापना किया तो चंद्रगुप्त प्रथम ने। शक संबंध किसने किया था? तो आप सभी जानते हैं कनिष्क ने किया था। आगे बढ़ते चलते हैं। चंद्रगुप्त प्रथम ने अपने राजनीतिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया था तथा उस समय की महत्वपूर्ण घटना रही थी। समुद्रगुप्त अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहता है चंद्रगुप्त प्रथम का पुत्र विभिन्न अभियानों के कारण इतिहासकार वी ए स्मिथ ने उसे भारत का नेपोलियन कहा था। तो चंद्र समुद्रगुप्त किसका पुत्र था? चंद्रगुप्त प्रथम का। और भारत का नेपोलियन किसको कहते हैं? तो भारत का नेपोलियन जो है समुद्रगुप्त गुप्त को कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट है। समुद्रगुप्त की विजयों और उसके बारे में जानकारी के स्रोत उसके दरबारी कवि हरिसेन द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति या इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख से मिलता है। समुद्रगुप्त की अनुमति से सिंहल के राजा मेघवर्मन ने बोधगया में एक बौद्ध मठ स्थापित किया था। समुद्रगुप्त के सिक्कों पर उसे बीना बजाते हुए दिखाया गया है, जिससे ये पता चलता है कि समुद्रगुप्त जो था संगीत के प्रति लगाव रखता था। चंद्रगुप्त द्वितीय, ये इंपॉर्टेंट है, बार बार क्वेश्चन पूछता है। इसका काल जो है का काल चंद्रगुप्त काल चंद्रगुप्त अपने में साहित्य और कला का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो किस काल को जो है स्वर्ण युग कहा जाता है कला का? तो याद रखिएगा स्वर्ण युग गुप्त काल को कहा जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को पराजित कर विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया। हुआ कौन सा शासक है जिसको विक्रमादित्य के नाम से भी जानते हैं? तथा चांदी के सिक्के चलाने का श्रेय जो है चंद्रगुप्त द्वितीय को जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासक को शासनकाल में एक चीनी यात्री फाहियान भारत आया था। तो पूछा जाएगा चीनी यात्री फाहियान भारत कब आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। उसके दरबार में नौ विद्वानों की मंडली थी जिसे नवरत्न कहा जाता था। इस नवरत्न में कालिदास, अमर सिंह आदि शामिल थे। नवरत्न किसके दरबार में रहते थे? तो नवरत्न चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे।
कुमारगुप्त है, कुमारगुप्त के बारे में छोटा बहुत थोड़ा सा कंटेंट है कि इस समय नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। तो नालंदा विश्वविद्यालय का स्थापना करने का श्रेय किसको जाता है? कुमारगुप्त प्रथम को जाता है। स्कंदगुप्त गुप्त वंश का अंतिम प्रतापी शासक था, उसने हूणों के आक्रमण को विफल किया। स्कंदगुप्त ने चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा उस समय निर्मित सुदर्शन झील का पुनरुद्धार करवाया था। आगे बढ़ते चलते हैं। गुप्त काल, गुप्त काल प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी, जिसका प्रशासन ग्रामिक के हाथों में था। कई गांवों को मिलाकर पेठ बनते थे। भारत में मंदिरों का निर्माण गुप्त काल ने शुरू किया था और देवगढ़ का दशावतार मंदिर गुप्त काल का सबसे सर्वोत्कृष्ट मंदिर है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है किसके द्वारा बनाया गया? गुप्तकाल शासक का या गुप्तकाल का सबसे सर्वोत्कृष्ट मंदिर जो है वह देवगढ़ का दशावतार मंदिर है। आगे है गुप्तकालीन बौद्ध गुफा मंदिरों में अजंता एवं बाघ की गुफाएं प्रमुख हैं। गुप्त शासकों की राजकीय या आधिकारिक भाषा संस्कृत थी। गुप्तकाल में भाग एवं भोग राजस्व कर था। भाग उपज का छठा हिस्सा होता था, जबकि भोग सब्जी एवं फलों के रूप में दी जाती थी। भाग क्या करते हैं तो देखें गुप्त काल में जो भाग होता था वो राजस्व का, राजस्व का हिस्सा, राजस्व कर का हिस्सा था। उपज का जो छठा भाग लिया जाता था, जबकि सब्जी से जो आपको लिया जाएगा उसको, उसको हम लोग भोग कहते थे। भोग सब्जी से और भाग किससे, राजस्व के रूप में ली जाती थी। पुष्यभूति वंश है, पुष्यभूति वंश की स्थापना थानेश्वर में हुई थी। इस वंश के पहला महत्वपूर्ण शासक प्रभाकर वंश था। इसको ज़्यादा ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है, ये ध्यान में रखिएगा। हर्षवर्धन इस वंश का महान शासक था। याद रखेंगे सबसे पहले कि पुष्यभूति वंश जो था उसका सबसे प्रचलित शासक कौन था, तो वह कौन था? हर्षवर्धन, हर्षवर्धन महान शासक। ये अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित किया। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें ये होगा कि हर्षवर्धन के शासनकाल में जो है चीनी यात्री हुएनसांग आया था। देखिए कहीं लिखा गया होगा, हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री हुएनसांग भारत आया, उसका यात्रा वृत्तांत सी यू की है। याद रखेंगे, हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री हुएनसांग भारत आया था, उसके यात्रा वृत्तांत जो थी सी यू की था, ये आप जानते रहिएगा। गुप्तोत्तर वंश, आगे देखेंगे गुप्तोत्तर वंश से भी संबंधित कुछ बिंदुएं हैं, छोटा छोटा कंटेंट है। पल्लव वंश, पल्लव वंश की स्थापना सी विष्णु ने की थी, इसकी राजधानी कांचीपुरम थी। ज़्यादा इंपॉर्टेंट याद नहीं रखना इसमें, याद रखिए। राष्ट्रकूट वंश कौन था? राष्ट्रकूट वंश की स्थापना दंती दुर्ग ने की थी, इसकी राजधानी मान्यखेट थी। अब आगे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें नहीं था, जो भी इंपॉर्टेंट था उसको मैं आपके सामने पढ़ पढ़ के बता रहा हूँ। आगे देखते चलिएगा, छोटा सा कंटेंट होगा। अब लास्ट में हम लोग चलेंगे। अब इसका अमोघ वर्ष जैन धर्म की अनुयायी था, इसके अन्नड़ इस, इसको मत याद रखिए। एलोरा की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है, एलोरा की प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था और एलोरा एवं एलिफेंटा गुहा मंदिरों का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा हुआ। याद रखिएगा, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने कराया और एलोरा एवं एलिफेंटा गुहा मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा हुई है। चोल वंश, चोल वंश की स्थापना विजयालया ने की थी। चोल वंश की स्थापना विजयालय ने की थी। इसकी राजधानी तंजौर थी। बस इतना याद रखिएगा। राजा राज, ये क्वेश्चन पूछ दिया था बीपीएससी में। तंजौर राजेश्वर एवं बीस शिव मंदिर बनवाया। राजा राज प्रथम ने शैलेंद्र शासक नागभट्ट, इसको मत याद रखिए, हटते चलिए। पाल वंश, पाल वंश का संस्थापक कौन था? गोपाल था। धर्मपाल ने जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय का स्थापना करवाया था। पाल वंश का शासक धर्मपाल ने विक्रमशिला वंश की विक्रमशिला विश्वविद्यालय का इसने स्थापना कराया था। अन्य महत्वपूर्ण राजवंश भी है, इसमें से देख लीजिएगा। कश्मीर में कारकोट वंश के शासन ललित ललिताद्य मुक्तापीड ने प्रसिद्ध मंदिर मार्तंड का निर्माण कराया, ये भी छोड़ दीजिए, ये याद रखिएगा। राज तरंगिणी का रचयिता कल्हन कश्मीर के लाहौर वंश के शासक हर्ष के दरबार में रहता था। तो राज तरंगिणी का जो रचयिता है वो कौन है? कल्हन है। कल्हन जो है ना, कल्हन ने राजतरंगिणी की रचना लाहौर वंश के अंतिम शासक जय सिंह के काल में किया था, ये इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते चलिएगा, मुझे इसमें जो भी चीज़ें लग रही है उसको देख लेते हैं थोड़ा सा। पृथ्वीराज चौहान ने तराई के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी को पराजित किया, किंतु तराई के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गोरी से पराजित हो गया। याद रखेंगे, तराई तन, तराइन का प्रथम युद्ध किनके किसके बीच में हुआ? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जो है विजयी हुआ। लेकिन दूसरा युद्ध जो हुआ वो बानवे में अगले ही साल, तो उसमें खुद पृथ्वीराज चौहान हार गए मोहम्मद गौरी से। जब हम पूरी वीडियो को रिकॉर्ड कर पाए, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास, तो इसका समय पीरियड जो है लगभग साढ़े तीन घंटे से अधिक हो जा रहा है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इतना देर तक आप लगातार नहीं बैठ पाइएगा। यही कारण है कि हम इस इतिहास के इस चीज़ों को हमने तीन खंडों में बांट दिया है। अभी जो है आपको हमने प्राचीन इतिहास की चीज़ें पढ़ाई हैं। प्राचीन इतिहास में सबसे पहले हम लोगों ने पाषाणकालिक इतिहास को हमने पढ़ा है, उसके सभी पहले MCQs कर लेते हैं और अगले वीडियो में हम इसका मध्यकालीन भारत और उसके बाद आधुनिक भारत यानी कि तीन खंडों में बांट करके आपको करा देंगे। तो याद रखिएगा, अब MCQ की बारी है। पहला प्रश्न आपके सामने है और वो होगा प्राचीन भारत पाषाण काल व सिंधु घाटी से। पहला प्रश्न है, कि प्राग ऐतिहासिक काल के अंतर्गत किन संस्कृतियों को रखा जाता है। सबसे पहला प्रश्न है कि प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत किन संस्कृतियों को रखा जाता है? तो प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत जिन संस्कृतियों को रखा जाता है उसे पाषाण कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। लगातार अब आंसर कमेंट कर, कर दीजिए क्योंकि आप इसका कंटेंट पढ़ चुके हैं। मानव सभ्यता के विकास की प्रथम अवस्था कौन सी है? तो मानव सभ्यता की प्रथम जो विकास की अवस्था है उसको हम लोग शिकार की अवस्था कहते हैं। अगला है तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि प्रागैतिहासिक काल के उपकरण एवं हथियार किससे बनाए गए थे? तो प्रागैतिहासिक काल के उपकरण तथा हथियार जो है दोस्तों वह बनाए गए थे पत्थर से। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला पॉइंट है प्राचीन मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी कुत्ता को जो उसने पालतू बनाया था। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी एमसीक्यू की बारी है, लगातार एमसीक्यू में आप हमारे साथ बने रहिए। मानव ने आग का प्रयोग सर्वप्रथम किस युग में किया था? तो मानव ने सर्वप्रथम आग का जो है प्रयोग जो है सबसे पहले नौ पाषाण युग में किया था। हालांकि उसको इसके बारे में ज्ञान जो है वो प्रागैतिहासिक काल में ही हो चुका था, बड़ा पूरा पाषाणिक काल में ही हो चुका था। तो यहाँ तक अभी तक हम लोग पांच क्वेश्चंस देखे। आइए बढ़ते चलते हैं अपने छठे नंबर क्वेश्चन की तरफ। छठा नंबर क्वेश्चन कहता है दोस्तों, याद रखिएगा कि मानव ने कृषि का कार्य किस युग से प्रारंभ किया? तो मानव ने कृषि का कार्य जिस युग से प्रारंभ किया उसको नौ पाषाण युग के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी आंसर सही था। लगातार आंसर कमेंट कीजिए। मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया? तो मानव द्वारा प्रयोग की जाने वाली सबसे प्रथम धातु तांबा थी, याद रखेंगे। और मानव ने सर्वप्रथम किस फसल को उगाया था? तो मानव ने जिस फसल को सबसे पहले उगाया था वो जौ, यानी कि जिसको जौ यव के नाम से जानते थे। नौवां नंबर क्वेश्चन है कि नौ पाषाण युग में चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो नौवे का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी कोल्डिहवा से मिला हुआ है। ये सभी कंटेंट हो चुके हैं लगातार। अब बस बात ये रहेगी कि हम लोग कैसे आसानी पूर्वक एमसीक्यू कर पा रहे हैं। सिंधु घाटी सभ्यता, आगे है सिंधु घाटी सभ्यता किस काल की, की सभ्यता मानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता जिस काल की मानी जाती है वह कांस्य युगीन है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है क्योंकि उसमें लोहा का जानकारी इनके पास नहीं था। अब तक हो गए कुल क्वेश्चंस, आगे बढ़ते चलते हैं। अगले बार दसवां नंबर ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा की खुदाई सर्वप्रथम कब की गई थी? तो हड़प्पा की खुदाई उन्नीस सौ इक्कीस में की गई थी। निम्न में से किस स्थल को मृतकों का टीला कहा जाता है? सही आंसर है मोहनजोदड़ो को कहा जाता है। मोहनजोदड़ो के टीले के खोज का श्रेय किसे जाता है? तो मोहनजोदड़ो के टीले का खोजकर्ता निम्नलिखित में से कौन है? सही आंसर है राखल दास बनर्जी। वही वही जो है व्यक्ति मोहनजोदड़ो का उन्होंने खुदाई किया था। हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्नानागार का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मोहनजोदड़ो से स्नानागार तथा अन्नागार मिला हुआ है। निम्न में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? ये आपको देख लेना है। हड़प्पा रावी नदी के किनारे है, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे है और कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे है। लेकिन लोथल को कहा जा रहा है कि क्या लोथल जो है सतलज नदी किनारे है? तो मुझे ऐसा तो प्रतीत नहीं हो रहा है, अगर आपको लगता है तो सही आंसर है कि मोहनजोदड़ो जो है सिंधु नदी के किनारे नहीं है। बाकी सभी के सभी सही मिलान कराए गए हैं। उम्मीद करता हूं कि सारे बिंदु आपको समझ में आ रही होंगी और आगे नंबर क्वेश्चंस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। सोलह नंबर क्वेश्चंस आप लोग एक बार ठीक से देखेंगे, हम लोग पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखे थे क्या? पंद्रह नंबर क्वेश्चन में देख लेंगे। पंद्रह नंबर सही है, मोहन ये हड़प्पा, उसके बाद मोहनजोदड़ो, उसके बाद कालीबंगा, ये सब है। लोथल जो है सतलज नदी किनारे नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, गलती से मिस्टेक हो गया। आगे बढ़ते चलते हैं, सोलह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। सोलह नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है सिंधु घाटी सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो सिंधु घाटी सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य जो है दोस्तों वह मिला हुआ है हमें लोथल से। गोदीवाड़ा का साक्ष्य जो है वह लोथल से मिला हुआ है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किस धातु का प्रयोग हड़प्पा के लोग नहीं करते थे? सही आंसर है लोहा को, लोहा के बारे में इनको जानकारी नहीं था। सत्रह का ऑप्शन नंबर डी सही है। आगे बढ़ते चलते अठारह नंबर क्वेश्चन है, किस हड़प्पा सभ्यता स्थल से कांस्य नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है? वह कौन सी हड़प्पा सभ्यता की स्थल है जहां की कांसे की नर्तकी हमें प्राप्त हुई है? अठारह का सही आंसर है मोहनजोदड़ो से कांसे की नर्तकी हमें प्राप्त हुई है। याद रखिएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन जो होगा वैदिक सभ्यता के क्वेश्चन इसमें रखे गए होंगे। लगातार आप अगर हमारे कंटेंट को देखे होंगे, कंसेप्ट क्लियर है, तो उम्मीद करता हूं कि सारे क्वेश्चन आप आसानी पूर्वक जवाब दे दीजिएगा। आर्य भारत में सबसे पहले कहां बसे थे? तो आर्य जो है जहां पर बसे थे उसको सप्त सिंधु प्रदेश के नाम से जानते हैं। उन्नीस नंबर का ए नंबर आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, बीसवां नंबर प्रश्न कहता है ऋग्वैदिक काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता कौन था? तो ऋग्वैदिक काल का सर्वाधिक जो ये प्रसिद्ध नेता, प्रसिद्ध देवता थे उनका नाम हम सभी जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इंद्र को जो है सब सबसे अधिक प्रसिद्ध देवता माना जाता था। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, ऋग्वेद में उल्लेखित प्रश्न देखिएगा ध्यान से। इक्कीस नंबर प्रश्न कहता है ऋग्वेद में उल्लेखित नदियों में सर्वाधिक पवित्र नदी कौन सी है? तो ऋग्वेद में उल्लेखित रहने वाली सर्वाधिक पवित्र नदी निम्नलिखित में से कौन सा है? सही answer option option number B Saraswati, Saraswati जो है सबसे सर्वाधिक पवित्र नदी मानी जाती थी। आगे है ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? ऋग्वैदिक आर्य जो है किसकी पूजा मैक्सिमम करते थे? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्रकृति की पूजा करते थे, प्रकृतिवाद थे। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर क्वेश्चन आपके सामने आने जा रहा है। तेईसवां नंबर क्वेश्चन कहता है ऋग्वेद के दसवें मंडल में निम्न में से किसका उल्लेख पहली बार किया गया है? तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में सबसे पहले किसका उल्लेख किया गया है? तो तेईसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शूद्र का प्रयोग किया गया है। याद रखते रहेंगे, तेईस का ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद से लिया गया है? तो गायत्री मंत्र का जो है दोस्तों वह उल्लेख जो है वह सही आंसर ऋग्वेद से लिया गया है। ये सभी कंटेंट आपको हमने पढ़ाया है, लगातार बने रहिए। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? तो ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा जो थी दोस्तों वह ऑप्शन नंबर बी यानी संस्कृत थी। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? वह संस्कृत थी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए देख लेते हैं कितना नंबर क्वेश्चन देखिए, पच्चीस नंबर, छब्बीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। छब्बीसवां क्वेश्चन है कि निम्न में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो वह कौन सा वेद है जिसको हम लोग प्राचीनतम वेद के नाम से जानते हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद। निम्न में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो सही आंसर है ऋग्वेद है।
आगे बढ़ते चलते अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? आप सभी जानते हैं, इसके बारे में पढ़ाया गया है। ऑप्शन नंबर सी यजुर्वेद की रचना जो है गद्य और पद्य दोनों में किया गया है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन कहता है, ऋग्वेद काल में विनिमय के माध्यम में किसका प्रयोग किया जाता था? ऋग्वैदिक में, में विनिमय का माध्यम निम्नलिखित में से क्या था? तो अट्ठाईस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गाय। याद रखें ऋग्वैदिक काल में विनिमय के माध्यम में किसका प्रयोग किया जाता था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि यानी कि गाय का मतलब विनिमय किया जाता था, हिस्सेदारी उसको लगाया जाता था। ऋग्वैदिक काल में सबसे प्राचीन राजनीतिक संस्था कौन सी थी? तो ऋग्वैदिक काल में सबसे प्राचीन राजनीतिक संस्था निम्नलिखित में से कौन मानी जाती थी? सही आंसर है सभा को जो है क्या मानी जाती थी? प्राचीनतम संस्था सभा थी। उम्मीद करते हैं सभी बिंदु समझ में आ रही होंगी। आइए बढ़ते चलते उनतीस के बाद हम लोग प्रश्न कितने देख रहे थे? उनतीस। तो याद रखेंगे उनतीस के बाद तीसवा नंबर क्वेश्चन आपके सामने उपस्थित कराया जा रहा है। तीसवा नंबर क्वेश्चन आपके सामने मैं उपस्थित करा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न कहता है कि निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक बार फिर से सही सुमेलित नहीं होने वाला क्वेश्चन। वितस्तता झेलम नदी, ये बिल्कुल सही आंसर है। विपाशा का ब्यास है, परुष्णी का रावी नदी नाम है, कोई बात नहीं है, लेकिन कुंभा का सुवास्तु नाम नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन का सही आंसर चुनना है। उत्तर वैदिक काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता कौन सा था? तो उत्तर वैदिक काल का सर्वाधिक प्रसिद्ध देवता जो थे उसका नाम था शिव। याद रखेंगे शिव जो है सबसे प्रसिद्ध देवता थे। आगे बढ़ते हैं, उत्तर वैदिक कालीन लोगों ने किस धातु की खोज की थी? तो उत्तर वैदिक काल के लोगों ने जिस धातु का खोज किया था वो सही आंसर आप लोगों के सामने बत्तीस का ऑप्शन नंबर ए लोहा का खोज किया था। आगे बढ़ते हैं, भारत का आदर्श राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तैंतीस का सही answer option number B Mundaka Upanishad से लिया गया है। जैन और बौद्ध धर्म एवं महाजनपद से क्वेश्चंस अब आपके सामने प्रस्तुत किए जा रहे हैं। याद रखिएगा जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो महावीर को वास्तविक संस्थापक, जबकि संस्थापक ऋषभदेव थे। जैन धर्म के चौबीसवें तथा अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो सही आंसर है महावीर। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला है पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों महावीर स्वामी ने कौन सा पांचवा जोड़ दिया? ब्रह्मचर्य को महावीर स्वामी ने जोड़ा था पांचवा महाव्रत के रूप में। जैन धर्म में त्रिरत्न हैं। जैन धर्म में त्रिरत्न कौन से हैं? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र, ये सभी के सभी आंसर सही है। आगे बढ़ते चलते हैं, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म जो है वैशाली बिहार में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी अड़तीस का आंसर सही हो जाएगा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। प्रश्न कहता है स्यादवाद किस धर्म के दर्शन का मूल आधार है? तो स्यादवाद किस धर्म के मूल आधार है? तो सही याद रखिएगा जैन धर्म का। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला क्वेश्चन है कि प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? पाटलिपुत्र, इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। ऐसे ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने वाले हैं बीपीएससी सेवेंथ फेज एग्जामिनेशंस में, तो याद रखिएगा लगातार हमारे साथ बने रहिएगा और ऐसे क्वेश्चनों को लगातार आप रिपीट करते रहिएगा। महावीर ने किस भाषा में अपना उपदेश दिया था? तो उन्होंने प्राकृतिक भाषा का प्रयोग किया था, जो कि एक सरल भाषा नहीं थी। याद रखिएगा इकतालीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं, महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो लुम्बिनी में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। अभी तक कुल कितने क्वेश्चन हुए हमारे पास? क्वेश्चनों की संख्या मुझे लगता है कि जितने हुए उसमें से हम लोग इकतालीस बयालीस क्वेश्चन कर चुके हैं। आइए अब हम लोग बढ़ते हैं तैंतालीसवें नंबर क्वेश्चन की तरफ। जल्दी से जल्दी आपके स्क्रीन पर ला देता हूं। तैंतालीसवां नंबर क्वेश्चन हाजिर है। प्रश्न कहता है कि महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा गया है? तो महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को निम्नलिखित में से क्या कहा गया है बौद्ध साहित्य में? तैंतालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। बने रहिए हमारे साथ। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति जो है बोध गया, यानी कि याद रखिए निरंजना नदी के तट पर हुआ। चौवालीस का ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। पैंतालीसवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो महात्मा बुद्ध ने सबसे पहला अपना उपदेश जो दिया वह क्या था? सारनाथ में दिया था। ऑप्शन नंबर डी पैंतालीस का सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं कि बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन थे? तो बुद्ध, धम्म और संघ, ये तीनों के तीनों right answer option number D हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं, लगातार आंसर करते रहिएगा आप और रुके रुकने और थकने की जरूरत नहीं है। महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो महात्मा बुद्ध ने पाली भाषा में मुख्य रूप से अपने उपदेश दिए थे। सैंतालीस का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। सोलह महाजनपदों के बारे में किस बौद्ध ग्रंथ में जानकारी मिलती है? तो सोलह महाजनपद थे भारत में, उसमें उसकी जानकारी कहाँ मिलती है? अड़तालीस का सही answer option number A Anguttara Nikaya में होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? एक बार और क्वेश्चन आ गया, सुमेलित नहीं है तो आपको ध्यान रखना है। उनचास नंबर क्वेश्चन आप देख रहे हैं और याद रखिएगा गंधार तक्षशिला में है, अंग चंपा में है, मगध गिरिव्रज में है, लेकिन कोसल मथुरा में नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर था जो कि गलत था। आगे बढ़ते चलते हैं, मगध साम्राज्य छप्पन नंबर क्वेश्चन, हर्यक वंश के, के हर्यक वंश के किस शासक के कुनिक कहा जाता है? हर्यक वंश के किस शासक को कुनिक के नाम से जानते हैं? पचासवें का सही आंसर है अजातशत्रु को कुनिक कहा गया है, इसको पितृहंता भी कहा गया है। बने रहिएगा हमारे साथ। आगे क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? तो पाटलिपुत्र नगर की स्थापना जो है उदयन ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। बावनवा नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किस शासक ने वैवाहिक संबंधों के आधार पर अपने साम्राज्य को स्थिरता प्रदान किया था? सही आंसर है, आप लोग पढ़े होंगे इसको। बावन का ऑप्शन नंबर ए बिंबिसार जो है वैवाहिक वैवाहिक संबंधों के माध्यम से अपने साम्राज्य को स्थिरता प्रदान किया था, अर्थात अपने साम्राज्य को बढ़ाया था। अवंती को मगध साम्राज्य से मिलाने का श्रेय किस शासक को है? तो अवंती को मगध साम्राज्य से मिलाने का श्रेय जो है तिरपन का ऑप्शन नंबर सी शिशुनाग को जाता है। आगे बढ़ते चलते हैं, चौवन नंबर क्वेश्चन है। चौवन नंबर क्वेश्चन कहता है कालाशोक की राजधानी कहाँ थी? तो काला अशोक की राजधानी जो थी दोस्तों वह कहाँ थी? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा वैशाली। आगे बढ़ते चलते हैं, उम्मीद करते हैं कि इतना क्वेश्चंस तो आपके हो चुके हैं। चौवन के बाद पचपन नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है। पचपन नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से किस शासक को सर्वक्षत्रांतक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा गया? महापद्मनंद, यानी कि पचपन का बी नंबर आंसर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं, छप्पन नंबर क्वेश्चन है, सिकंदर के आक्रमण के समय मगध का शासक कौन था? तो सिकंदर के आक्रमण के समय मगध के जो शासक थे वे थे धनानंद। याद रखेंगे धनानंद होना चाहिए। सिकंदर कहाँ का शासक था? तो सिकंदर जो है दोस्तों आपको बताना है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मकदूनिया का शासक था। सिकंदर कहाँ का शासक था? तो मकदूनिया का शासक था, याद रखिएगा। सिकंदर एवं पोरस के बीच में दो तीन सौ छब्बीस ईस्वी का युद्ध किस नाम से जाना जाता है?
याद रखेंगे अंठावन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और अंठावन का सही आंसर हो जाएगा। आप लोग देखते चलेंगे ऑप्शन नंबर बी, इसको वितस्ता या झेलम युद्ध के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते चलते हैं, उसके बाद आगे हम लोग बढ़ने की कोशिश करेंगे। दोस्तों आगे क्वेश्चंस देखने की प्रयास हम लोग कर रहे हैं। उनसठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि चंद्रगुप्त मौर्य की, की सेंड्रोकोटस के रूप में पहचान किसने किया था? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विलियम जोन्स ने चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान सेंड्रोकोटस के रूप में किया था। साठवां नंबर क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? तो सही आंसर है चाणक्य उनके प्रधानमंत्री थे, वो गुरु भी थे उनके। चंद्रगुप्त मौर्य के नंद चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के किस शासक को समाप्त कर मौर्य वंश का स्थापना किया था? तो धनानंद का। आगे बढ़ते चलते बासठ नंबर क्वेश्चन है। बासठ नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। प्रसिद्ध यूनान राजदूत मेगास्थनीज किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। कौटिल्य की विश्व प्रसिद्ध रचना है। कौटिल्य की विश्व प्रसिद्ध रचना जो है अर्थशास्त्र है, जिसको हम और आप जानते हैं। तिरसठ नंबर का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं। इंडिका किसकी रचना है? तो इंडिका जो है दोस्तों वह मेगास्थनीज की रचना है। आगे बढ़ते चलते हैं। पैंसठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। पैंसठवें नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं। पैंसठ नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? पैंसठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? पैंसठ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं। आगे बढ़ते चलिएगा। पैंसठ के बाद हम लोग छियासठ नंबर क्वेश्चन की तरफ भागने की कोशिश करेंगे। आइए बढ़ते चलते छियासठ नंबर क्वेश्चन की तरफ। छियासठवां नंबर क्वेश्चन है कि यूनानियों ने किसे अमित्र घोटस के नाम या, का, या किसको इन्होंने अमित्र घोटस कहा था? यूनानियों ने किसे अमित्र घोटस कहा था? छियासठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिंदुसार को इन्होंने अमित्र घोटस कहा था। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया था? तो मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? सड़सठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में उन्होंने आक्रमण किया था। आगे प्रश्न है, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो सही आंसर है अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले जो है जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है, अड़सठ का ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते चलिएगा, अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का वर्णन किया गया है? तो याद रखिएगा उनहत्तर का ऑप्शन नंबर डी, तेरहवें शिलालेख में जो है अशोक के कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है। सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किस लघु शिलालेख में अशोक का बोध शाक्य एवं अशोक का नाम मिलता है? अशोक का बुद्ध शाक्य एवं अशोक का नाम मिलता है। तो याद रखेंगे लघु शिलालेख में अशोक का बुद्ध शाक्य एवं अशोक नाम किस में मिलता है? तो वह कहाँ का लघु शिला आलेख है, शिला शिलालेख है? तो सत्तर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मास्की। आगे बढ़ते चलते हैं। अशोक का कौन सा अभिलेख दो भाषाओं ग्रीक अरमाइक से प्राप्त होता है? तो अशोक का वो कौन सा शिलालेख है जो दो भाषा का उस पर प्रयोग किया गया है? इकहत्तर का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सरेकुना। आगे बढ़ते चलते हैं। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? तो सांची के स्तूप का निर्माण करने वाले व्यक्ति अशोक थे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलिए, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज का वर्गीकरण कितने वर्गों में किया था? तिहत्तर का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, सात वर्गों में मेगास्थनीज ने भारतीय समाज का वर्गीकरण किया था।
मौर्य किस मौर्य शासक ने धम्म का प्रतिपादन किया था? तो याद रखेंगे अशोक इसका सही आंसर हो जाएगा। चौहत्तर का ऑप्शन नंबर बी, अशोक ने धम्म का प्रयोग किया था। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और पचहत्तर नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। प्रश्न कहता है पचहत्तर नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? और पचहत्तर नंबर क्वेश्चन का सही आंसर देखिए चलते, अशोक ने धर्म के प्रचार के लिए महेंद्र संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था, बिल्कुल ये सही बात है। आगे बढ़ते चलते हैं, कहता है कि कौन सा कथन असत्य है, ये तो सही है। आगे देखते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी, ये भी सही है। अशोक के धम्म की परिभाषा राहुल राहुलो वादसु नामक बौद्ध ग्रंथ से ली गई है, ये भी सही है। अर्थात इसमें से कोई ऐसा कथन नहीं है जो असत्य है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं। अगला क्वेश्चन है छिहत्तर नंबर कि मौर्य काल में विष्टि किसे कहा जाता है? छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मौर्य साम्राज्य में किसे विष्टि के नाम से जानते हैं? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, निःशुल्क श्रम को। आगे बढ़ते चलते हैं, निम्नलिखित में से किस शासक ने अश्वमेघ यज्ञ कराया था? सतहत्तर नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने अश्वमेघ यज्ञ कराया था? सतहत्तर का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पुष्यमित्र शुंग ने कराया था। आगे बढ़ते चलते हैं, सतहत्तर के बाद अठहत्तर नंबर क्वेश्चन जल्द से जल्द आपके स्क्रीन पर उपस्थित करा दिया जाए। ये रहेगा अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, प्रसिद्ध व्याकरणाचार्य पतंजलि किसके समकालीन थे? तो व्याकरणाचार्य जो थे वो कौन थे? पतंजलि थे। वो किनके समकालीन माने जाते थे? राइट आंसर हो जाएगा पुष्यमित्र शुंग का। आगे बढ़ते चलते हैं, उनासी नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, शुंग वंश का संस्थापक कौन था? तो उनासी का सही आंसर हो जाएगा कि शुंग वंश का संस्थापक जो है पुष्यमित्र शुंग था। आगे बढ़ते चलते, भूमिदान का सर्वप्रथम उल्लेख किस राजवंश के समय प्राप्त होता है? सही आंसर है अस्सी नंबर का ऑप्शन नंबर सी, सत, सातवाहन वंश के लिए। शीशे के सिक्के के किस शीशे के सिक्के किस राजवंश के शासकों ने चलाए थे? तो शीशे के सिक्के जो है किस राजवंश ने चलाए थे? इक्यासी का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सातवाहन ने चलवाए थे। आगे प्रश्न है कि भारत में सबसे पहले किस वंश के शासकों ने सोने के सिक्के चलाए? तो भारत में सबसे पहले किस वंश ने सोने के सिक्के चलाए थे? बयासी का राइट आंसर हो जाएगा, शक शासकों ने सबसे पहले सोने का सिक्का चलाया था। किस राजा के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया था? तो किस राजा के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक जो है सेंट थॉमस भारत आया था? तिरासी का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हो गया गोंदो फर्निस। याद रखेंगे, गुप्त साम्राज्य से संबंधित कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप गुप्त साम्राज्य से चौरासी नंबर क्वेश्चन है कि गुप्त वंश का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन था? तो गुप्त वंश का संस्थापक जो है श्रीगुप्त, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। आगे प्रश्न है, गुप्त वंश के किस शासक शासक ने सर्वप्रथम महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी? पचासी का सही answer option number A, Chandragupta Maurya को महाराजा धीराज की उपाधि मिली थी। चंद्रगुप्त प्रथम याद रखिएगा हमेशा। आगे क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक को कविराज कहा गया है? तो किस गुप्त शासक को कविराज के नाम से जाना जाता है? छियासी का सही आंसर समुद्रगुप्त इसका सही आंसर हो जाएगा।
किस गुप्त शासक को भारत का नेपोलियन कहा गया है? इसका भी आंसर समुद्रगुप्त ही हो जाएगा। श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने किस गुप्त शासक से भगवान बुद्ध का मंदिर बनवाने की अनुरोध किया था? तो श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने किस गुप्त शासक से भगवान बुद्ध का मंदिर बनवाने की अनुमति मांगी थी? अठासी का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए समुद्रगुप्त से। आगे बढ़ते चलते उनासी नंबर क्वेश्चन, नवासी क्वेश्चन है, प्रश्न नवासी नंबर देख लेते हैं ध्यान से। प्रश्न कहता है कि चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? नवासी का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय। आगे बढ़ते चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग भागने की कोशिश करते हैं। तो कुल बनाकर क्वेश्चन कितने हो गए देख लेते हैं एक बार, नवासी क्वेश्चन हो गए हैं। आगे बढ़ते चलते हैं, नब्बे नंबर क्वेश्चन आपके सामने रख देते हैं। प्रश्न कहता है नब्बे नंबर ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त विक्रम विक्रमादित्य ने किस उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के जारी किए थे? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने किस उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के जो है जारी किए थे? नब्बे का सही आंसर है शकों को पराजित करने के उपलक्ष्य में उन्होंने चांदी के सिक्के जो है उन्होंने जारी किए थे। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन से गुप्तकालीन नवरत्न किस शासक के दरबार में थे? गुप्तकालीन नवरत्न किस शासक के दरबार में निवास करते थे? इक्यानवे का सही answer option number D Chandragupta द्वितीय के आ, मतलब शासनकाल में नवरत्न उनके यहाँ निवास करते थे। बानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इसका सही आंसर चुनना है, तो सही आंसर हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। पहले सत्य चुनना है। मेहरौली के स्तंभ लेख का संबंध चंद्रगुप्त द्वितीय से, बिल्कुल सही है ये। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त ने कराया था, यह भी सही है। भारत पर हूणों का आक्रमण समुद्र स्कंदगुप्त के समय हुआ, यह भी सही है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। तिरानवे नंबर क्वेश्चन है कि गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो गुप्त काल के स्वर्ण सिक्के को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था? उसको दिनार के नाम से हम और आप जानते हैं। आगे प्रश्न है कि मंदिर निर्माण की कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? तो मंदिर निर्माण की कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? चौरानवे का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गुप्त काल में हुआ था। गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट नमूना निम्नलिखित में से कौन सा है? तो गुप्त संस्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट नमूना जो है वह कौन सा था? मैंने आपको पढ़ाया है और आप जानते होंगे, सही आंसर होगा देवगढ़ का दशावतार मंदिर जो है चंद्रगुप्त यानी गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट नमूना है। बस बस और ही थोड़ा सा क्वेश्चन है, सर्वाधिक सोने के सिक्के किस काल में चलाए गए थे? याद रखिएगा छियानवे का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, गुप्त काल में चलाया गया था। हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? संतानवे का सही answer option number D, Harshvardhan की राजधानी कन्नौज थी। हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? कन्नौज थी। चीनी यात्री ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो ह्वेनसांग जो है चीनी यात्री किसी के शासनकाल में आया, वह व्यक्ति था हर्षवर्धन। अंठानवे का ऑप्शन नंबर सी आंसर सही हो जाएगा। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो प्रयाग प्रशस्ति की रचना करने वाले व्यक्ति हरिसेन थे। आगे बढ़ते चलते सौवें नंबर क्वेश्चन से हर वर्ष हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर किस शासक ने हराया था? हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर किस शासक ने हराया था? राइट आंसर हो जाएगा सौवे का ऑप्शन नंबर सी, पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर हराया था।
101 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि कनौज के लिए हुए त्रिपक्षीय युद्ध को अंततः किसने जीता था? कनौज के लिए हुए त्रिपक्षीय युद्ध को अंत-, अंततः किस शासक ने जीत लिया था? इक्यासी का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रतिहारों ने इसको जीत लिया था। उम्मीद करते हैं कि सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। बस एक से दो क्वेश्चंस, बस तीन क्वेश्चन और बचेंगे। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण दोस्तों कराने वाले व्यक्ति का नाम कृष्ण प्रथम था। आगे बढ़ते चलते हैं, 100 कितने हुए, 2 नंबर और 103 नंबर, ये अंतिम क्वेश्चन है। स्थानीय स्वशासन किसके शासन की प्रशासन की विशेषता थी? तो स्थानीय स्वशासन किसके प्रशासन की विशेषता थी? राइट आंसर 103 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चोलों की यह एक प्रशासन की विशेषता थी। उम्मीद करता हूं कि ये सारे कंटेंट और सारे एमसीक्यूज आपके दिमाग में बैठ गए होंगे। अगले बार, अगले दिन यानी कि कल हम आपको मध्यकालीन भारत का कंटेंट के साथ, कंसेप्ट के साथ आपको हम एमसीक्यू करा देंगे। शुक्रिया, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।